Hello students, JEE Advanced 2019 paper 2 solve करेंगे अपन, जिसका क्वेश्चन नंबर 1 है, जिसमें अपने को दो प्रॉपर्टी दे रखी है और ऑप्शंस में अपने को फंक्शंस दे रखे हैं, जिनमें अपने को बोला है कि इसमें प्रॉपर्टी 1 है। जैसे पहला ऑप्शन है जिसमें एफ एक्स दे रखा है अपने को मोड ऑफ एक्स, ठीक, जिसके लिए प्रॉपर्टी 1 सेटिस्फाई हो रही है या नहीं हो रही है ये अपने को चेक करना है। Limit h tends to 0, f of h मतलब क्या आएगा, mod of h minus f of 0 क्या आएगा, 0 upon under root mod of h. यहाँ खास बात क्या है कि एच क्या है अपने को ये नहीं दे रखा है, तो एच पॉजिटिव भी हो सकता है और एच नेगेटिव भी हो सकता है, ठीक। यहाँ से अपन इसको सोल्व करेंगे तो ये आ गया limit h tends to 0 mod of h की पावर वन बाई टू, वैल्यू क्या आ गई 0, ठीक। तो अपन एल एच एल लें चाहे आर एच एल लें, वैल्यू क्या आएगी 0। इसका मतलब ऑप्शन 1 के लिए प्रॉपर्टी 1 सेटिस्फाई, ठीक। ऑप्शन 2 में अपने को बोला है कि प्रॉपर्टी 2 चेक करनी है अपने को कि सेटिस्फाई है या नहीं है। प्रॉपर्टी 2 लगा देते हैं, limit h tends to 0, function क्या दे रखा है, f of x equal to x into mod of x, ठीक। तो h into mod of h minus f of 0 0 upon क्या है, एच स्क्वायर। तो ये आ गया limit h tends to 0 mod of h upon h, ठीक। अब जब एच नेगेटिव होगा, ठीक, 0 माइनस पे देखेंगे और 0 प्लस पे देखेंगे, तो एल एच एल क्या होगी, माइनस वन, और आर एच एल क्या आ जाएगी, 1, ठीक। तो यहाँ एच क्या है, नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है, क्योंकि एच के बारे में अपने को गिवन नहीं है कुछ। इसके बाद में ऑप्शन 3 की बात करें अपन, थर्ड ऑप्शन में f of x equal to sine x, property 2, limit h tends to 0 sine h minus sine 0 0 upon h square, तो limit h tends to 0 1 by h तो क्या होगा, डज नॉट एग्जिस्ट, ठीक। अब अपन ऑप्शन 4 की बात करें, ऑप्शन यहाँ पर लिमिट यहाँ भी डज नॉट एग्जिस्ट होगी, ठीक। तो ऑप्शन 2 और ऑप्शन 3 क्या है, इनकरेक्ट है, ऑप्शन 1 करेक्ट है। अब अपन ऑप्शन 4 की बात करें, f of x equal to limit property 1 satisfy करानी है अपने को, h to the power two by three minus 0 upon mod of h to the power one by two, ठीक।
तो मैं इसको लिख सकता हूँ limit h tends to zero, h square की whole power one by three upon mod of h की power one by two, power multiply हो जाएंगे, वापस क्या आ गया एच की पावर टू बाई थ्री बन गया। अब मैं एच स्क्वायर को क्या लिख सकता हूँ, limit h tends to zero, h square को लिख सकता हूँ मोड ऑफ एच का square power one by three as it is है ना भाई। अपने को पता है कि एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, मोड ऑफ एक्स का स्क्वायर, एक ही बात है। तो एच स्क्वायर की जगह क्या लिख दिया मैंने, मोड ऑफ एच का होल स्क्वायर। अब पावर मल्टीप्लाई कर दें अपन, limit h tends to zero, mod of h to the power two by three upon mod of h to the power one by two, ठीक। तो यहाँ से क्या आ गया, limit h tends to zero, mod of h to the power one by six, zero रखेंगे, जीरो प्लस रखो चाहे जीरो माइनस रखो, वैल्यू क्या आ गई जीरो, मतलब लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, मतलब प्रॉपर्टी वन सेटिस्फाई हो रही है। तो इसके आंसर है first option and fourth option. Next question number two है, ठीक, जिसमें अपने को दो मैट्रिक्स दे रखी है पी और क्यू। थर्ड मैट्रिक्स है आर, वो क्या है, R equal to P Q P inverse, ठीक। ऑप्शन वन है जिसमें अपने को बोला है for x equal to one there exist a unit vector alpha i cap plus beta j cap plus gamma k cap, ठीक है, R into alpha beta gamma equal to zero zero zero, ठीक है। सबसे पहले मैं R equal to P Q P inverse, मैं डिटर्मिनेंट ऑफ आर निकाल रहा हूँ, तो वो क्या आ गया, determinant of P, determinant of Q, determinant of P inverse. Determinant of P inverse क्या होगा, one upon determinant of P, determinant of P से डिटर्मिनेंट ऑफ पी कैंसिल हो गया, determinant of R equal to determinant of Q, Q की अपन डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालें तो two into twenty four minus x square into two minus four x square, तो डिटर्मिनेंट ऑफ आर क्या आ गया अपने पास, forty eight minus four x square, ठीक। अब मैं ऑप्शन वन की बात करूं, ऑप्शन वन में क्या दे रखा है अपने को, R into alpha beta gamma equal to zero zero, ठीक। अब आर थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है, उसको अल्फा बीटा गामा से मल्टीप्लाई करेंगे। मैं इसको ऐसे बोल दूं कि ये फॉर्म दे रखी है A into x equal to zero, यही फॉर्म है। आर को क्या बोल दिया मैंने ए, और अल्फा बीटा गामा को क्या बोल दिया, कैपिटल एक्स मैट्रिक्स, ठीक। अब एक्स इक्वल टू वन के लिए डिटर्मिनेंट ऑफ आर क्या है, एक्स इक्वल टू वन के लिए फोर्टी फोर, मतलब डिटर्मिनेंट ऑफ ए, एक ही बात है।
अब डिटर्मिनेंट ऑफ ए क्या आ रहा है, नॉट इक्वल टू जीरो। इसका मतलब इस इक्वेशन का कौन सा सॉल्यूशन होगा, ट्रिवियल सॉल्यूशन, यूनिक सॉल्यूशन। और यूनिक सॉल्यूशन क्या आएगा इसका, तीन होमोजीनियस प्लेन की इक्वेशन बनेगी। यूनिक सॉल्यूशन क्या आएगा, zero comma zero comma zero. Trivial solution होगा, एक ही सॉल्यूशन होगा, वो क्या होगा, जीरो जीरो जीरो, मतलब alpha equal to beta equal to gamma equal to zero. तो alpha I cap plus beta J cap plus gamma K cap एक यूनिट वेक्टर नहीं होगा, इसलिए ऑप्शन वन क्या है, इनकरेक्ट है। ठीक, इसके बाद में बात करते हैं अपन ऑप्शन टू की। सेकंड ऑप्शन में अपने को बोला है कि determinant of R equal to, determinant of R equal to अपने को पता है कितना है, forty eight minus four x square. ये तो बात आ गई एल एच एस की, ऑप्शन टू की। आर एच एस निकालें अपन तो वो कितनी आ जाएगी, डिटर्मिनेंट की वैल्यू आ गई forty minus four x square plus eight, ये भी कितना आ गया forty eight minus four x square, और ये क्या है आर एच एस, मतलब L H S equal to क्या आ गया आर एच एस, मतलब ऑप्शन टू क्या है करेक्ट ऑप्शन है। ठीक, ऑप्शन टू क्या है करेक्ट है। ठीक है, इसके बाद में अपन ऑप्शन थ्री की बात करें। ऑप्शन थ्री के लिए सबसे पहले अपन आर मैट्रिक्स निकालेंगे। आर मैट्रिक्स क्या है, पी क्यू पी इनवर्स। अब पी इनवर्स चाहिए तो सबसे पहले अपन क्या निकालेंगे, पी इनवर्स। पी इनवर्स निकालते हैं अपन तो सबसे पहले अपन निकालते हैं एडजॉइंट ऑफ पी। ठीक, एडजॉइंट ऑफ पी निकालेंगे अपन तो क्या आ जाएगा अपने पास का ट्रांसपोज। ठीक, दूसरी बात अपन डिटर्मिनेंट ऑफ पी निकालें तो सिंपल है, कॉलम वन के अलोंग एक्सपेंड कर देंगे, कितना आ रहा है सिक्स। तो पी इनवर्स क्या आ जाएगा अपने पास, adjoint of P upon determinant of P, कितना आ गया one by six, six minus three zero zero three zero, sorry zero three minus two, zero zero two, ये अपने पास पी इनवर्स आ गया। अब अपन आर निकालेंगे तो आर क्या होगा, P into Q into P inverse. तो अपन पी इंटू क्यू निकाल लें, पी इंटू क्यू निकालें तो वो क्या आएगा, For x equal to zero, x equal to zero के लिए p क्या है अपने पास, one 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 zero two two zero zero three, और q क्या हो जाएगा x इक्वल टू ज़ीरो के लिए, q आ गया अपने पास two zero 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 four zero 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 six. ठीक, p इंटू क्यू निकालेंगे, पी क्यू क्या आ जाएगा अपने पास, ये p इंटू क्यू आ गया। अब इसको मैं p इनवर्स से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, p इनवर्स से, ठीक। R क्या आ जाएगा अपने पास, r equal to one by six में एज इट इज रख रहा हूँ, मल्टीप्लाई में है, P Q into P inverse कर रहे हैं, ठीक है। तो ये अपने पास आर मैट्रिक्स आ गया, ठीक है। अब अपने को ऑप्शन थ्री में क्या बोला है, R into one A B equal to six into one A B. R into R को मल्टीप्लाई कर रहे हैं अपन, twelve zero zero one by six, six twenty four zero four eight thirty six into one A B equal to six six A six B. ये इक्वेशन बन गई अपने पास। अब अपन इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे और दोनों तरफ कंपेयर करके ए और बी की वैल्यू निकालेंगे। अब इनको अपन मल्टीप्लाई कर लेते हैं, मैट्रिक्स क्या बन जाएगी, twelve plus six A plus four B twenty four A plus eight B thirty six B equal to six को उधर भेज दें अपन, तो thirty six thirty six A thirty six B. अब अपन कंपेयर कर लेते हैं, यहाँ से twelve plus six A plus four B equal to thirty six, ये इक्वेशन क्या बन जाएगी, six A plus four B equal to twenty four, three A plus two B equal to twelve, equation one. Second equation निकालें अपन तो twenty four A plus eight B equal to thirty six A, तो eight B equal to twelve A, यहाँ से क्या आ गया four B two B equal to three A, equation number two. अब अपन यहाँ टू बी की जगह रख दें थ्री ए, सिक्स ए, ए कितना आ गया टू, तो बी कितना आ गया अपने पास थ्री, ए प्लस बी कितना आया फाइव। इसका मतलब ऑप्शन थ्री क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। अब अपन फोर्थ ऑप्शन की बात करें, there exist a real number x such that P Q equal to Q P. ठीक, कोई रियल नंबर एग्जिस्ट कर रहा है इसके लिए अपने से पूछा है, P Q equal to Q P. अब अपन पी इंटू क्यू निकालेंगे और क्यू इंटू पी निकालेंगे, ठीक। तो पी इंटू क्यू निकालें अपन, एक रो अपन पी क्यू की निकाली, एक क्यू पी की निकालते हैं, ठीक है। क्यू पी की निकालेंगे अपन। अब अपन इक्वल करें यहाँ पर दोनों को, तो मैं इन दोनों एलिमेंट को इक्वल कर रहा हूँ तो एक्स जीरो आ रहा है, इन दोनों को इक्वल करूँगा तो फोर इक्वल टू टू आ रहा है, ठीक। फोर इक्वल टू टू कभी पॉसिबल नहीं है, इसका मतलब ऑप्शन फोर क्या है, इनकरेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री है जिसमें अपने को एफ एक्स दे रखा है, तो अपन एफ डैश एक्स निकालें, x to the power four pi x square cos pi x minus x square का करेंगे two x sine pi x as it is, ठीक। तो अपन f dash x equal to एक एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, अपन कोस पाई एक्स कॉमन ले लें तो क्या बचेगा, pi x minus two tan pi x upon x cube, ठीक। अब कोस पाई एक्स कॉमन लिया है तो अपन देखें कि एफ डैश एक्स ज़ीरो कहाँ होगा। एफ डैश एक्स ज़ीरो जब होगा जब ये दोनों क्या हो जाएंगे, इक्वल, ठीक। अब बात ये आती है कि यहाँ पर अपन वन बाई टू रखेंगे तब ये ज़ीरो हो जाएगा, लेकिन वन बाई टू पे टेन क्या है, not define. Three by two पे ज़ीरो हो रहा है कोस पाई एक्स, लेकिन थ्री बाई टू पे tan three pi by two क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइन, ठीक। और अपन यहाँ भी चेक करें जो ओरिजिनल एफ डैश एक्स है उसमें वन बाई टू रखें, थ्री बाई टू रखें तो एफ डैश एक्स क्या आ रहा है, नॉट इक्वल टू ज़ीरो, ठीक। तो ये ज़ीरो हो इसका कोई रोल नहीं, ठीक है। ये यहाँ पर ज़ीरो होगा उस केस में टेन क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइन, ठीक। तो अपन ओरिजिनल एफ डैश एक्स में रखेंगे, उसमें रखेंगे one by two three by two, तो एफ डैश एक्स क्या आ रहा है, नॉट इक्वल टू ज़ीरो, ठीक। तो ज़ीरो कौन होगा, pi x minus two tan pi x. अब ये ज़ीरो होगा तब एफ डैश एक्स ज़ीरो होगा, मतलब अपने को लोकल मैक्सिमम और मिनिमम मिलेंगे। तो ये ज़ीरो कहाँ होगा, इसका अपन ग्राफ बनाएंगे। इसका ग्राफ इस टाइप से बनाएंगे कि पाई एक्स का ग्राफ अलग बनाएंगे और टू टेन पाई एक्स का ग्राफ अलग बनाएंगे, ठीक है। तो कैसे बनाएंगे देखो, अब टेन कहाँ पर नॉट डिफाइन होगा, पाई ऑलरेडी इसके अंदर है, ठीक है, पाई एक्स है, तो एक्स को मैं वन बाई टू पुट करूँगा तब क्या होगा, not define, one by two. X को मैं थ्री बाई टू पुट करूँगा तब भी क्या होगा, नॉट डिफाइन।
एक्स को मैं फाइव बाई टू पुट करूँगा तब भी क्या होगा, नॉट डिफाइन, ठीक है, ऐसे चलता जाएगा। अब अपन टेन का ग्राफ बना लें, टेन पाई एक्स का, टेन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक, वन पर टेन क्या होगा, वन रखेंगे एक्स को तो टेन पाई क्या हो गया, ज़ीरो, तो इस टाइप से ग्राफ आ जाएगा। ये वन है, यहाँ कहीं टू होगा, टू पर वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो, आगे थ्री पे वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो, ऐसे चलता जाएगा। अब अपने को पता है कि इसका जो पीरियड है वो क्या है, वन, पीरियड क्या है, वन, वन बाई टू पे नॉट डिफाइन है, थ्री बाई टू पे नॉट डिफाइन है। जैसा ग्राफ वन बाई टू से थ्री बाई टू में है, same graph three by two से फाइव बाई टू में, ठीक, और same graph five by two से सेवन बाई टू में होगा, same graph seven by two से नाइन बाई टू में होगा, मतलब इसका पीरियड क्या है, वन, ठीक है। अब अपन लाइन का ग्राफ बनाएं, पाई एक्स, इस टाइप से लाइन जाएगी, ठीक है। ये लाइन है y equal to pi x, ये लाइन कौन सी है, y equal to pi x, और ये ग्राफ जो बनाया अपन ने वो क्या है, y equal to two tan pi x, ठीक है। अब दोनों इक्वल कहाँ कहाँ हो रहे हैं, एक तो इस पॉइंट पे इक्वल हो रहे हैं, लेकिन ये पॉइंट डोमेन में नहीं है क्योंकि एक्स क्या दे रखा है अपने को, ग्रेटर देन जीरो, ठीक। दूसरा ये पॉइंट है जहाँ पर दोनों इक्वल हो रहे हैं, दोनों इक्वल होंगे वहाँ क्या बनेगा, जीरो, मतलब एफ डैश एक्स क्या हो जाएगा उस पॉइंट पे, जीरो। तो मैं इस पॉइंट को मान लूँ अल्फा वन, ठीक है। फिर यहाँ पर दोनों इक्वल हो रहे हैं, इस पॉइंट को क्या मान लूँ मैं, अल्फा टू, ठीक। अब अपन बात करें कि कहाँ पर पॉजिटिव होगा कहाँ पर नेगेटिव होगा एफ डैश एक्स, तो अपन नंबर लाइन बनाए, ठीक है। कहाँ कहाँ नोट डिफाइन हो रहा है फंक्शन वो नोट कर लेते हैं पहले। वन बाई टू, उसके बाद में अल्फा वन आ रहा है, फिर थ्री बाई टू, फिर अपने पास अल्फा टू आ रहा है, फिर क्या है अपने पास फाइव बाई टू, ठीक है, सो ऑन। अब एक चीज़ देखें अपन कि एफ डैश एक्स कहाँ पॉजिटिव होगा कहाँ नेगेटिव होगा, ठीक है। सबसे पहले बात करें अपन अल्फा वन से पहले, अल्फा वन से पहले एक्स की वैल्यू क्या है, ग्रेटर देन वन, एक्स की वैल्यू क्या है, ग्रेटर देन वन। अपन डायरेक्ट बात करें तो वन बाई टू से थ्री बाई टू, जब एक्स वन बाई टू से क्या है, थ्री बाई टू, ठीक, तो एक्स वन बाई टू से थ्री बाई टू यहाँ रखेंगे अपन, तो pi into one by two to three by two मतलब pi by two to three pi by two, मतलब सेकेंड और थर्ड क्वाड्रेंट, कोस क्या होगा, नेगेटिव। तो वन बाई टू से थ्री बाई टू में कोस क्या होगा, नेगेटिव। मैं थ्री बाई टू से फाइव बाई टू रखूँ ठीक है, थ्री बाई टू से फाइव बाई टू यहाँ पर एक्स की जगह, तो पाई से मल्टीप्लाई होगा तो क्या बन गया three pi by two to five pi by two, मतलब फोर्थ और फिफ्थ क्वाड्रेंट, फिफ्थ मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो फोर्थ और फर्स्ट क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, पॉजिटिव। तो इस इंटरवल में कॉस क्या है, नेगेटिव, इस इंटरवल में कॉस क्या है, पॉजिटिव। इसका पता लगा लिया आपने कॉस पाई एक्स का, ठीक है। इसके बाद में इन दोनों में देखें अपन तो जो जिसका ग्राफ ऊपर होगा उसकी वैल्यू बड़ी होगी। तो अपन पहले बात करते हैं अल्फा वन से पहले की, अल्फा वन से पहले की बात करें, अल्फा वन से पहले की बात करें तो पाई एक्स का ग्राफ ऊपर है, ठीक है, और टेन पाई एक्स का ग्राफ नीचे, तो ये वैल्यू क्या होगी पूरी पॉजिटिव, क्योंकि पाई एक्स का ग्राफ ऊपर है इसका ग्राफ नीचे, तो इसकी वैल्यू ज़्यादा होगी इसकी वैल्यू कम होगी, तो ये वैल्यू क्या आएगी पॉजिटिव। लेकिन ये वैल्यू क्या है नेगेटिव, वन बाई टू से थ्री बाई टू पूरे इंटरवल में क्या है नेगेटिव, तो अल्फा वन से पहले भी क्या होगी नेगेटिव, तो नेगेटिव इंटू पॉजिटिव नेगेटिव, तो यहाँ पर वैल्यू क्या आएगी अल्फा वन से पहले नेगेटिव। अल्फा वन से अपन बात करें आगे की, अल्फा वन से आगे की बात करें, जस्ट आगे की बात करें अपन थ्री बाई टू तक, तो ये तो नेगेटिव है, लेकिन टेन का ग्राफ ऊपर चला गया, ठीक है, और पाई एक्स का ग्राफ नीचे है, तो वैल्यू क्या आएगी, ये क्या हो जाएगा negative, negative into negative positive, negative positive आ गया। अब अपन थ्री बाई टू के बाद की बात कर लें, थ्री बाई टू के बाद की बात करें अल्फा टू तक, तो थ्री बाई टू से फाइव बाई टू में ये तो पॉजिटिव है, लेकिन थ्री बाई टू से अल्फा टू से पहले तक की बात करें अपन, इस इतने इंटरवल की बात करें, तो इस इंटरवल में पाई एक्स का ग्राफ क्या है ऊपर, टेन का ग्राफ क्या नीचे, तो ये वैल्यू क्या होगी पॉजिटिव, और थ्री बाई टू से फाइव बाई टू में ये क्या है positive, positive into positive positive, तो ये पॉजिटिव ही रहेगा, ठीक है। तो अपन यहाँ सीधा ही लिख दें अल्फा वन के बाद वैल्यू क्या होगी पॉजिटिव, फिर अल्फा टू के बाद वैल्यू क्या होगी नेगेटिव, ठीक, चलता जाएगा। अल्फा वन से पहले नेगेटिव है बाद में पॉजिटिव है, इसका मतलब अल्फा वन पे क्या है मिनिमा, मतलब अल्फा वन कौन है वाई वन, ठीक। तो ये अपने पास क्या आ गया वाई वन, अल्फा टू क्या होगा एक्स वन, क्लियर। ये क्या होगा अपने पास एक्स वन, क्योंकि अल्फा टू पे क्या है पॉजिटिव से नेगेटिव साइन चेंज हो रहा है एफ डैश एक्स का, मतलब पॉजिटिव से नेगेटिव मतलब मैक्सिमम। तो एल वाई वो अल्फा वन पे लोकल मिनिमा, अल्फा टू पे लोकल मैक्सिमा, ठीक है। अब अपन ऑप्शंस की बात करते हैं। सबसे पहले मैं सेकंड ऑप्शन की बात करूं तो सेकंड ऑप्शन में क्या लिखा है x one is less than y one. अपने को पता है x one is greater than y one, clear, x one बड़ा वाई वन छोटा, तो ऑप्शन टू इनकरेक्ट ऑप्शन है, ठीक। इसके बाद अपन बात करें थर्ड ऑप्शन की। थर्ड ऑप्शन की बात करें अपन तो एक्स वन किस इंटरवल में आ रहा है, टू से two point five, five by two क्या है टू पॉइंट फाइव, या फिर फाइव बाई टू को क्या लिख सकते हैं अपन two plus one by two. तो एक्स वन कहाँ से कहाँ तक है, टू से two plus one by two. Similarly x two कहाँ से आएगा, फोर से फोर प्लस वन बाई टू। फिर एक्स थ्री कहाँ पर आएगा, six to six plus one by two, ठीक। इसका मतलब ऑप्शन थ्री क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। X n belongs to two n to two n plus one by two, ठीक। ऑल्टरनेट आएंगे वाई वन एक्स वन, फिर वाई टू, फिर एक्स टू, फिर वाई थ्री, फिर एक्स थ्री, ठीक। इसके बाद बात करें अपन ऑप्शन फोर की। ऑप्शन फोर में लिखा है mod of x n minus y n is greater than one. अब एक्स एन और वाई एन के बीच की डिस्टेंस क्या है, वन से बड़ी, ये अपने को प्रूव करना है। तो अपन एक एक्स वन और वाई वन ले लेते हैं पहले सबसे। तो वाई वन यहाँ है, एक्स वन यहाँ है। अब मैंने बताया कि जो ग्राफ है ये, ये पीरियोडिक है और इसका पीरियड क्या है, वन। जो ग्राफ वन बाई टू से थ्री बाई टू में है, मतलब ये डिस्टेंस कितनी है, वन, वैसा वैसा ग्राफ थ्री बाई टू से फाइव बाई टू में टेन पाई एक्स का ग्राफ, ठीक, टेन पाई एक्स का ग्राफ। वैसा ही ग्राफ फाइव बाई टू से सेवन बाई टू में होगा, मतलब पीरियड कितना है, वन। तो मैं किसी भी दो पॉइंट को हॉरिजॉन्टली मिलाऊंगा तो वो बीच की डिस्टेंस क्या होगी, वन। जैसे मान लो मैं इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाऊं वन से टू तक, डिस्टेंस कितनी है, वन। मैं वन बाई टू से थ्री बाई टू को मिलाऊं, डिस्टेंस कितनी है, वन, ठीक है। तो मैं इस पॉइंट को यहाँ से मैं एक एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, ये एक्स एक्सिस के पैरेलल है, तो ये लेंथ, और यहाँ से मैं एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, तो ये लेंथ कितनी है, वन, ये कितनी है, वन, ठीक है। अब ये लेंथ वन है। अब यहाँ पर देखो जो यहाँ तक लेंथ पूरी वन है, इससे आगे लेंथ कुछ ना कुछ है, ठीक है, मतलब थोड़ी बहुत डिस्टेंस है आगे। तो अल्फा टू और अल्फा वन के बीच यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है, वन, लेकिन अल्फा टू तो आगे है, तो डिस्टेंस कितनी होगी, ग्रेटर देन वन। इसका मतलब ये प्रूव हो गया कि mod of x one minus y one is greater than one, इस पार्ट के कारण, ये जो पार्ट है इस पार्ट के कारण, इस पॉइंट से इस पॉइंट की डिस्टेंस कितनी है, वन। अपन ने रेक्टेंगल बना लिया, ठीक, लेकिन अल्फा टू इस पॉइंट से आगे है, तो अल्फा वन और अल्फा टू के बीच की डिस्टेंस क्या है, greater than one. Clear. Next option number one, option number one में लिखा है अपने को x n plus one minus x n greater than two, ठीक, सिमिलर वही चीज़ है वापस, ये एक्स वन है, एक्स वन से अपन ग्राफ बना लें आगे, तो इस टाइप से ग्राफ होगा।
यहाँ पर वाई टू होगा, इससे आगे ग्राफ बनाएंगे अपन तो यहाँ पर क्या आ जाएगा अपने पास, वाई इंटरसेक्ट करेगा, ये यहाँ पर इंटरसेक्शन पॉइंट होगा वो क्या होगा, वाई टू, और ये इंटरसेक्शन पॉइंट क्या आ जाएगा, एक्स टू। ठीक है, अपन देखेंगे यहाँ से स्टार्ट करेंगे इस पॉइंट से, ये डिस्टेंस कितनी है वन, ये डिस्टेंस कितनी है वन, ठीक है, तो ये कितनी होगी पूरी टू, लेकिन इससे आगे है कौन, एक्स टू, मतलब X N, X two minus X two minus X one is greater than two, मतलब X N plus one minus X N greater than two. तो ऑप्शन वन करेक्ट है, ऑप्शन थ्री करेक्ट है एंड ऑप्शन फोर्थ करेक्ट है। ऑप्शन टू क्या है, इनकरेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है जिसमें अपने को छह मैट्रिक्स दे रखी है, P one, P two, P three, P four, P five, P six. ठीक, तो सबसे पहले अपन ऑप्शन नंबर थ्री की बात करते हैं, ठीक, थर्ड ऑप्शन की बात करते हैं सबसे। X is a symmetric matrix, X equal to क्या दे रखा है अपने को, summation k equal to one to six P of k, इसको मैं क्यू मान रहा हूँ अगली मैट्रिक्स को, इंटू पी ऑफ के का ट्रांसपोज। ठीक है, इस क्वेश्चन में खास बात यह है कि जो अपने को छह मैट्रिक्स दे रखी हैं पी वन से लेकर पी सिक्स तक, ठीक, सब सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, मतलब P K transpose equal to P K. ठीक, ये अपने को चेक करना है छह मैट्रिक्स में। हर मैट्रिक्स का अपन ट्रांसपोज लेंगे तो वही मैट्रिक्स आएगी, मतलब हर मैट्रिक्स क्या है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। अब मैं यहाँ से x की बात करूँ, मैं दोनों तरफ ट्रांसपोज ले लूँ, x transpose equal to summation k equal to one to six P of k P k Q P k transpose का होल ट्रांसपोज। ठीक, अपन ट्रांसपोज लें तो क्या आएगा, x transpose equal to P one Q P one transpose का whole transpose plus P two Q P two transpose का होल ट्रांसपोज सो। ठीक, अब एक्स ट्रांसपोज इक्वल टू बात करें अपन तो पी वन के ट्रांसपोज का transpose Q transpose P one transpose plus P two के ट्रांसपोज का transpose Q transpose P two transpose so. तो एक्स ट्रांसपोज इक्वल टू अपने को पता है कि ये तो पी वन ही होगा, क्यू ट्रांसपोज पी वन का ट्रांसपोज पी वन ट्रांसपोज ठीक। और Q का ट्रांसपोज क्या होगा, Q। Q matrix अपन ने मानी 2 1 3 1 0 2 3 2 1 को, ठीक। इसका ट्रांसपोज लेंगे तो वही मैट्रिक्स आएगी, Q transpose equal to Q, ठीक। नेक्स्ट अपन बात करें तो P2 Q transpose का ट्रांस सॉरी Q का ट्रांसपोज क्या होगा, Q ही होगा। Q भी क्या है, एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स। सो ये क्या अपने पास आ गया, X, तो X ट्रांसपोज इक्वल टू क्या आ गया, X, मतलब X क्या एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ठीक। तो third option correct option. Next अपन सेकंड ऑप्शन की बात करेंगे। पहले सेकंड ऑप्शन में लिखा है X और एक मैट्रिक्स दे रखी है 1 1 1, उसको मैं B मान रहा हूँ, तो X B equal to alpha B, ठीक है, then alpha equal to 30, ठीक है। जो 1 1 मैट्रिक्स है उसको मैंने क्या मान लिया, B। अब यहाँ पर अपन x की बात करें तो एक्स बी मल्टीप्लाई करें अपन, एक्स बी इक्वल टू क्या आएगा, P one Q P one transpose into B plus P two Q P two transpose into B P three Q P three transpose into B, so ठीक। यहाँ से अपन पी वन ट्रांसपोज मैट्रिक्स है वो तो पी वन ही होगी, ठीक। पी टू ट्रांसपोज क्या होगी, पी टू, और पी थ्री ट्रांसपोज भी क्या होगी, पी थ्री। तो यहाँ से अपन x into B equal to इसको मल्टीप्लाई करेंगे P one transpose into B, ठीक है, तो अपने पास क्या आ जाएगा, बी मैट्रिक्स, ठीक। फिर मैं P two transpose into B multiply करूँगा, बी क्या है, 1 1 1, उसको मैं P two transpose 1 1 1 है तो मल्टीप्लाई करूँगा तो वही मैट्रिक्स आ जाएगी वापस, ठीक है, ये अब कॉमन सेंस, ठीक। P two into Q into B, P three into Q into B, ये भी क्या हो जाएगा, B plus X B equal to P one plus P two plus P three plus P four plus P five plus P six, ठीक है, इंटू क्यू इंटू बी, ये अपन ने कॉमन ले लिया, ठीक। अब P one plus P two plus P three करेंगे अपन तो एक्स बी इक्वल टू ये क्या आ जाएगा, 2 2 2। क्यू मैट्रिक्स क्या है अपने पास, 2 1 3 1 0 2 3 2 1, और बी क्या है अपने पास, 1 1 1। तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो X B equal to 30 into 1 1 1, मतलब क्या मिल गया अपने को, X B equal to 30 into B. B कौन है यहाँ, 1 1 मैट्रिक्स, ठीक। तो यहाँ पर अल्फा कितना आ गया, 30, मतलब ऑप्शन टू करेक्ट ऑप्शन है। फोर्थ ऑप्शन देखते हैं अपन। अपन ने सेकंड ऑप्शन में देखा था कि X B equal to thirty into B, ठीक, तो यहाँ से अपन X B minus thirty B equal to null matrix, तो X minus thirty I into B equal to null matrix. ठीक, अब एक चीज़ अपने को पता है कि कोई भी दो मैट्रिक्स हैं A into B equal to null matrix है, और मैं ये बोल दूं कि B not equal to null, this implies determinant of A equal to zero. ठीक, ये अपन जानते हैं। तो यहाँ पर मुझे पता है कि बी क्या है, नल मैट्रिक्स नहीं है, तो इसकी डिटर्मिनेंट को क्या होना पड़ेगा, जीरो। तो determinant of x minus three I equal to क्या होगा, जीरो। मतलब x minus thirty I, sorry determinant of x minus thirty I equal to क्या होगा, जीरो। तो अपने को फोर्थ ऑप्शन में क्या बोला है कि x minus thirty I is an invertible matrix. अपने को पता है कि इसके डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो है, तो ये इन्वर्टिबल मैट्रिक्स नहीं होगी। ठीक, फोर्थ ऑप्शन इज इनकरेक्ट। इसके बाद में अपन फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो पहले ऑप्शन में अपने बोला है sum of diagonal entries of x is eighteen. ठीक, तो एक्स इक्वल टू क्या होगा, P one into Q into P one transpose plus P two into Q into P two transpose P three into Q into P three transpose. ठीक है, तो x equal to P one तो आई मैट्रिक्स है, पी आई ट्रांसपोज भी क्या हो जाएगा आई, तो I into Q into I plus P two क्या है अपने पास one zero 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 one zero one zero into Q क्या है अपने पास two one three one zero two three two one. P two transpose क्या होगा one zero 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 one zero one zero, ठीक है, सेम वही होगा। ठीक, अब अपने को पता है कि Q into I Q, Q into I Q, तो x equal to Q matrix क्या है two one three one zero two three two one, ठीक, प्लस इसको मल्टीप्लाई करेंगे अपन तो क्या आएगा टू, ठीक, फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने पास क्या आ जाएगा वन, फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा अपने पास three, second row first column three, टू वन, फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे अपन तो क्या आ जाएगा one zero two into one zero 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 one zero one zero, ठीक है, प्लस इसकी ट्रेस क्या है थ्री। अपने को डायगोनल एंट्रीज का सम पूछा है, मतलब ट्रेस, मैट्रिक्स की ट्रेस क्या है, ट्रेस का सम, सॉरी डायगोनल एंट्रीज का सम क्या है थ्री। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने पास क्या आएगा, डायगोनल एंट्रीज का सम थ्री, अगले के लिए भी थ्री, सिमिलरली टोटल कितनी मैट्रिक्स होंगी सिक्स, तो हर एक की डायगोनल एंट्रीज का सम कितना है थ्री, तो सिक्स इंटू थ्री क्या आ गया एटीन, ठीक है। यहाँ पर अपने को कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, ठीक, तो option one is correct option. Next question number five है, जिसमें एक लाइन है एल वन, एल वन पे कोई पॉइंट है पी, मान लें अपन zero comma zero comma sorry lambda comma, ये अपने को एल वन लाइन पे पॉइंट मिल गया। दूसरी लाइन है एल टू, एल टू पे पॉइंट है क्यू, क्यू पॉइंट आ गया अपने पास जीरो कॉमा म्यू कॉमा वन, ठीक। इसके बाद में एल थ्री पे कोई पॉइंट है आर, वो पॉइंट क्या हो गया वन कॉमा वन कॉमा वी, ठीक। पी क्यू आर कोलिनियर है तो मैं लिख सकता हूँ कि P Q vector equal to T into P R vector, ठीक। कोलिनियर है तो लीनियरली डिपेंडेंट होंगे, तो अपन ने P Q vector equal to क्या लिख दिया T into P R vector. अब पी क्यू वेक्टर निकालें अपन तो minus lambda I cap plus mu J cap plus K cap equal to T into P R vector one minus lambda I cap J cap V K cap, दोनों पैरेलल हैं तो कंपेयर कर लेते हैं, minus lambda upon one minus lambda equal to mu upon one equal to one upon V, ठीक। अब अपन बात करें तो ये तीनों इक्वल होंगे आपस में, तो यहाँ से इसकी रेंज निकालें अपन, इसकी रेंज क्या है आर माइनस ज़ीरो, ये पार्ट कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकता और ये पार्ट कभी भी वन नहीं हो सकता, इसकी रेंज क्या होगी आर माइनस वन, बाकी ये सब कुछ हो सकता है, ठीक है। ये कभी वन नहीं हो सकता तो म्यू क्या होगा नॉट इक्वल टू वन, तो म्यू क्या आएगा नॉट इक्वल टू वन, और ये कभी जीरो नहीं हो सकता, तो म्यू क्या होगा, नॉट इक्वल टू जीरो। तो म्यू जीरो और वन नहीं हो सकते। तो क्यू पॉइंट है वो क्या क्या नहीं हो सकता, एक तो म्यू वन नहीं हो सकता तो ये पॉइंट भी नहीं होगा और ये पॉइंट भी नहीं होगा, जीरो जीरो वन। तो क्यू ये दो पॉइंट नहीं हो सकता। ठीक, इस फॉर्म में जो ऑप्शन दे रखे हैं वो रिजेक्ट कर देते हैं। ऑप्शन वन की बात करें तो क्या है वो zero comma one comma one, ये क्यू नहीं हो सकता, इसका मतलब ऑप्शन वन रिजेक्ट हो गया। फिर ऑप्शन टू, टू में कौन सा क्या दे रखा है अपने को, minus one by two comma one, वो पॉसिबल है। फिर ऑप्शन थ्री में one by two comma one, वो भी पॉसिबल है। ऑप्शन फोर में क्या जीरो जीरो वन, वो पॉसिबल नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है। सिक्स में मैं डिनोमिनेटर में से एन स्क्वायर कॉमन ले रहा हूँ, क्या बच जाएगा अपने पास, limit n tends to infinity one to the power one by three plus two to the power one by three plus n to the power one by three upon n to the power one by three बचेगा, क्योंकि एन स्क्वायर कॉमन ले लिया अपन ने, एन स्क्वायर से डिवाइड हो गया n to the power seven by three. क्या बचेगा अपने पास, one upon a plus one by n का whole square plus one upon a plus two by n का whole square plus one upon a plus n by n का होल स्क्वायर। ठीक, अब n to the power one by three ऊपर जो न्यूमिनेटर में दे रखा है उनको सब टर्म को अलग अलग डिवाइड कर देते हैं n to the power one by three से। तो limit n tends to infinity one upon n to the power one by three two upon n to the power one by three n upon n to the power one by three upon one upon a plus one by n का square plus one upon a plus two by n का whole square one upon a plus n by n का होल स्क्वायर। ये आ गया अपने पास। अब मैं ऊपर नीचे वन बाई एन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ और समेशन की फॉर्म में लिख देता हूँ। One by n summation n equal to one to n, sorry r equal to one to n r by n की power one by three, one by n summation r equal to one to n one upon a plus r by n का होल स्क्वायर। ठीक, अब इसको अपन इंटीग्रेशन में कन्वर्ट कर लेते हैं। ये क्या आएगा, integration zero to one x to the power one by three d x upon integration zero to one, one upon a plus x का होल स्क्वायर डी एक्स। अब अपन इसके इंटीग्रेशन की वैल्यू निकालें तो वो क्या आ जाएगी, x to the power four by three upon four by three, ठीक, लिमिट क्या आ गई जीरो टू वन, ये क्या आ गया minus one upon a plus x, limit zero to one equal to अपने को फिफ्टी फोर दे रखा है, ठीक। तो यहाँ से अपन सॉल्व करें, ऊपर क्या आ जाएगा अपने पास थ्री बाई फोर और नीचे क्या बनेगा one by a minus one upon a plus one equal to fifty four, ठीक। एलसीएम ले लेंगे अपन, तो थ्री बाई फोर को उधर भेज दें अपन, ठीक है। तो थ्री से fifty four, eighteen, eighteen into four seventy two, ये बन गया अपने पास a square plus a minus seventy two equal to zero. ये फैक्टर बन गए यहाँ से a square plus nine a minus eight a minus seventy two equal to zero, a plus nine a minus eight equal to zero. A की दो वैल्यू आ गई, तो एट और एक a equal to minus nine. Next question number seven है, capital F x equal to integration zero to x, x minus one, x minus two, x minus five d x, ठीक। सबसे अपन F, capital F dash x निकालें तो वो कितना आ जाएगा अपने पास x minus one, x minus two, x minus five, ठीक। तो f dash x zero, capital F dash x zero कहाँ कहाँ होगा, वन टू और फाइव पे। वन से कम वैल्यू रखें अपन तो नेगेटिव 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 मतलब नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव, ठीक। तो ये क्या होगा, लोकल मिनिमा मैक्सिमा मिनिमा, ठीक। तो दो मिनिमा होंगे और एक मैक्सिमा होगा। तो फोर्थ ऑप्शन गलत हो गया, उसमें ये बोला कि अपने को टू लोकल मैक्सिमम है ना, वन लोकल मिनिमम, उल्टा हो रहा है, दो लोकल मिनिमम और एक लोकल मैक्सिमम। अब अपन बात करते हैं थर्ड ऑप्शन के x equal to one minima है, x इक्वल टू वन पे मिनिमा है, फिर x इक्वल टू टू पे मैक्सिमा है, टू पे मैक्सिमा है, मतलब सेकंड और थर्ड ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है, फोर्थ के रॉन्ग। अब क्वेश्चन सॉरी फर्स्ट ऑप्शन की बात करें अपन, तो f x equal to Integration zero to x, open कर लें इसको, एक्स क्यूब, रूट्स का sum eight plus taken two at a time eight x square plus taken two at a time ten two five, मतलब ten plus two twelve plus five seventeen, minus taken three at a time ten into one ten d x, ये क्यूबिक आ गई। इंटीग्रेट कर लेते हैं अपन, क्या आ जाएगा अपने पास, x the power four upon four minus eight into x cube upon three plus seventeen x square upon two minus ten x. ठीक, लिमिट भी मैंने लगा दी, डायरेक्ट लिख दिया। अब यहाँ से अपन देखते हैं कि एफ ऑफ ज़ीरो कितना आ रहा है, ज़ीरो। अपने बोला है कि f of x not equal to zero for all x belongs to open zero to five. F of zero पे वैल्यू क्या है, ज़ीरो, जबकि अपने को क्या निकालना है, ओपन ज़ीरो से, मतलब ज़ीरो से बड़ी वैल्यू से। ठीक, ओपन की बात आ गई तो बाउंड्री पॉइंट चेक करने की जरूरत नहीं है। एफ ऑफ वन निकालें अपन, one by four minus eight by three plus seventeen by two minus ten less than zero. F of two निकालें अपन, वो कितना आ जाएगा, two to the power four upon four minus eight into two to the power three upon three plus seventeen into two to the power two upon two minus ten into two less than zero. Similarly f of five निकालोगे वो भी क्या आएगा, लेस देन ज़ीरो। ठीक, मतलब one two three local minima है वो भी नेगेटिव है, फिर लोकल मैक्सिमा है वो भी नेगेटिव है, फिर लोकल मिनिमा है वो भी नेगेटिव है। मतलब ज़ीरो से फाइव के बीच में फंक्शन कहीं भी ज़ीरो नहीं होगा। ठीक है, ज़ीरो पे वैल्यू पॉजिटिव आ रही, सॉरी ज़ीरो पे वैल्यू ज़ीरो आ रही, लेकिन ज़ीरो प्लस पे चेक करना है अपने को। ज़ीरो प्लस के बाद में वैल्यू क्या हो रही है, फाइव तक क्या आएगी value, negative. Next question number eight है, जिसमें अपने को एफ ऑफ एन दे रखा है। ठीक है, ऊपर नीचे मैं टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ऊपर टू से मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या बन जाएगा, two sine A sine B. तो फॉर्मूला ओपन कर देंगे अपन, तो f of n equal to क्या आ जाएगा, two sine A sine B, क्या होता है कोस ए माइनस बी। तो summation k equal to zero to n cos A minus B, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो तो अपने पास आ जाएगा minus pi upon n plus two. Cos minus theta क्या होता है, कोस थीटा, तो pi upon n plus two minus cos A plus B, A plus B करेंगे तो क्या आ जाएगा, two k plus three upon n plus two into pi.
ठीक है, upon two sine square theta क्या होता है, one minus cos two theta. तो summation k equal to zero to n one minus cos two theta मतलब two k plus two upon n plus two into pi. ठीक, इसके बाद में अपन इस टर्म की बात करें, अलग अलग समेशन देंगे तो फर्स्ट टर्म की बात करें तो ये तो के से क्या इंडिपेंडेंट है, ठीक है, तो के ज़ीरो हो चाहे एन हो चाहे वन हो चाहे टू हो, ये टर्म तो सेम रहेगी। टोटल कितनी टर्म है यहाँ, के ज़ीरो से लेकर एन तक वेरी कर रहा है, मतलब टोटल टर्म कितनी है एन प्लस वन। तो ये n plus one time add होगा, सेम चीज़ इसको मैं लिख सकता हूँ f of n equal to n plus one into cos pi upon n plus two minus, इसका समेशन करेंगे अपन तो इसमें के है तो के की वैल्यू वेरी करेंगे तो कोस का एंगल है वो वेरी करेगा, तो क्या बनेगा यहाँ से के को ज़ीरो रखेंगे तो cos three pi upon n plus two, one रखेंगे cos five pi upon n plus two plus last term क्या होगी, के को एन रख देंगे तो cos two n plus three upon n plus two into pi upon, ठीक है, अपॉन में वन है तो वन तो n plus one time add होगा, तो one into n plus one n plus one minus k को ज़ीरो रखो तो cos two pi upon n plus two plus cos one रखो four pi upon n plus two, last में एन रख दो cos two n plus two upon n plus two into pi. ठीक, अब ये कोस में सीरीज बन गई। ठीक, तो फॉर्मूला लगा देंगे अपन डायरेक्ट, तो f of n equal to n plus one into cos pi upon n plus two, ठीक है, माइनस क्या होगा sine number of term n plus one common difference upon two, common difference क्या है two pi upon n plus two, दोनों का डिफरेंस, दोनों एंगल का डिफरेंस, ठीक है, तो अपॉन टू ये आ गया, upon sine common difference upon two pi upon n plus two, ठीक है, into cos first angle plus last angle upon two, first plus last करेंगे तो three pi six pi two n pi, तो n plus three into pi upon n plus two, ठीक, अपॉन N plus one as it is minus, फिर वापस सीरीज बन गई, यहाँ भी फॉर्मूला लगा दें, sine number of term common difference upon two upon sine common difference upon two cos first angle plus last angle upon two, first plus last करेंगे तो two n pi plus four pi, ठीक, तो टू एन पाई प्लस तो क्या बन गया n plus two upon n plus two into pi, ठीक है। तो ये तो एन प्लस टू से एन प्लस टू कैंसिल हो गया, क्या बन गया कोस पाई मतलब माइनस वन, ठीक, कोस पाई मतलब माइनस वन। अब एक चीज़ होती है, मैं इसको ले रहा हूँ सिर्फ इसी को, sine n plus one pi upon n plus two, तो देखो साइन एन प्लस वन इसको लिख रहा हूँ मैं n plus two minus one into pi upon n plus two, ठीक है। इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, sine pi minus pi upon n plus two, तो साइन पाई माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा, क्लियर है। मतलब ये दोनों चीज़ें सेम है, कैंसिल हो गई, ठीक। मैंने इस एन प्लस वन को क्या लिख दिया, n plus two minus one, फिर अलग अलग मल्टीप्लाई कर दिया, एन प्लस टू को पाई से मल्टीप्लाई कर दिया और माइनस वन को पाई से मल्टीप्लाई कर दिया, तो एन प्लस टू से एन प्लस टू कैंसिल हो गया, तो यहाँ क्या आ गया pi minus pi upon n plus two, sine pi minus theta sine theta cancel हो गए, ये भी दोनों कैंसिल हो गए, ठीक। ये क्या बन गया कोस पाई कितना बन गया माइनस वन, माइनस वन बार माइनस है तो नीचे एन प्लस टू आ गया, ठीक। अब अपन इसको आगे सोल्व करते हैं, तो अपने पास एफ ऑफ एन क्या आ गया, n plus one into cos pi upon n plus two minus cos n plus three upon n plus two into pi upon n plus one minus minus one, ठीक। तो एफ ऑफ एन निकाल लें अपन यहाँ से, n plus one into cos pi upon n plus two minus cos pi plus pi upon n plus two लिख सकता हूँ, एन प्लस थ्री को लिख दिया n plus two plus one upon n plus two, cos pi plus theta minus cos theta, तो f of n equal to क्या आ गया, n plus two Cos pi upon n plus two upon n plus two, cancel हो गया, क्या आ गया cos pi upon n plus two. ठीक है, ऑप्शन वन की बात करें अपन तो क्या है, f of four equal to root three by two, f of four मतलब कॉस पाई बाई सिक्स कितना आएगा, root three by two, correct option है। ऑप्शन टू की बात करें अपन तो alpha equal to tan of cos inverse f of six, f of six n की जगह सिक्स रखो तो वो क्या आ गया कॉस पाई बाई एट, ये कितना आ गया टेन पाई बाई एट, अल्फा की वैल्यू आ गई। अब ये इक्वेशन है alpha square plus two alpha minus one equal to zero, इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, two alpha upon one minus alpha square equal to one. Alpha की वैल्यू क्या है टेन पाई बाई एट, तो two tan pi by eight upon one minus tan square pi by eight equal to क्या लिख सकता हूँ टेन टू थीटा, मतलब two into pi by eight कितना आ गया टेन पाई बाई फोर मतलब वन, यही क्या है आर एच एस, यही तो है आर एच एस। ठीक, इसके बाद में मैं ऑप्शन थ्री की बात करूं, ऑप्शन थ्री में क्या लिखा है limit n tends to infinity f of n मतलब cos pi upon n plus two, n को इन्फिनिटी रखेंगे तो कॉस जीरो वैल्यू किसकी हो जाएगी वन की, और कॉस जीरो कितना होता है वन, तो ऑप्शन थ्री क्या है इनकरेक्ट, ऑप्शन टू और ऑप्शन वन क्या है करेक्ट है। ठीक, अब ऑप्शन फोर की बात करें अपन तो इसमें क्या लिखा है sine seven into cos inverse f of five, तो cos inverse f of five कितना आ जाएगा cos of pi by seven, तो sine seven into pi by seven आ गया, तो साइन पाई कितना आ गया अपने पास जीरो। ठीक, और अपने को ऑप्शन फोर भी क्या हो गया करेक्ट ऑप्शन। ठीक, वन टू और four correct answer.
Hello students, अपना जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो बेस्ड है वेक्टर पे, ठीक है। तो इसमें आपको सबसे पहले वेक्टर ए गिवन है, वेक्टर बी गिवन है, वेक्टर सी आपको बनाना है। उसके बाद में सी वेक्टर का आपको एक प्रोजेक्शन दिया गया है, उसके बाद में जो एक्सप्रेशन है उसकी मिनिमम वैल्यू आपसे पूछी है, ठीक है। तो अपन स्टार्ट करते हैं इसको।
ये ए और बी वेक्टर हो गए। सी वेक्टर फॉर्म करना है, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। ये आपका सी वेक्टर हो गया। अब आपको एक इंफॉर्मेशन और गिवन है कि ये जो सी वेक्टर है इसका प्रोजेक्शन, ठीक है, किस पे, ए प्लस बी पे। तो इसका प्रोजेक्शन अपन कैलकुलेट कर सकते हैं, C dot A plus B divided by mod A plus B. ये आपको गिवन है किसके इक्वल, थ्री रूट टू के इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ से मैं ए प्लस बी की वैल्यू रख दूंगा। तो यहाँ मैंने ए प्लस बी की वैल्यू रख दी है और यहाँ ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड ले लिया है। अब यहाँ पर अपन सी की वैल्यू भी रिप्लेस कर देंगे, तो ये बनेगा, ठीक है। अब इसको अपन सोल्व कर रहे हैं तो ये बनेगा nine alpha plus nine beta is equal to eighteen, ठीक है। तो यहां से अपन कह सकते हैं कि अपने पास रिजल्ट क्या आ गया, alpha plus beta is equal to two, ठीक है। अब अपन को वैल्यू, मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है, C minus A cross B dot C. तो यहाँ अपन सबकी वैल्यू रख देते हैं।
ठीक है, ये वैल्यू रख दी। अब अपन इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये बनेगा अल्फा अल्फा मोड ए का square plus alpha beta A dot B. ठीक है, ये बीटा बी है, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बनेगा alpha beta B dot A plus इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बनेगा बीटा स्क्वायर मोड बी का स्क्वायर और ये भी यहाँ पे बनेगा अल्फा स्क्वायर। अब इसको इसके साथ करेंगे तो भी जीरो बनेगा और इसको उसके साथ करेंगे तो भी जीरो बनेगा। ठीक है, तो ये बन गया है आपका अल्फा स्क्वायर मोड ए का square plus two alpha beta A mod B और ये है बीटा स्क्वायर। ठीक है, अब अपन सबकी वैल्यू रख देते हैं। मोड ए की वैल्यू रख देंगे, मोड ए बी की वैल्यू रख देंगे और मोड बी की वैल्यू। तो यहाँ से आप देख सकते हैं इसकी वैल्यू होगी सिक्स, तो ये सिक्स अल्फा स्क्वायर, इसकी वैल्यू होगी थ्री, यहाँ से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा सिक्स अल्फा बीटा प्लस ये आप देखें तो इसकी वैल्यू भी आएगी सिक्स, तो ये आ जाएगा आपका सिक्स बीटा स्क्वायर, तो ये हो जाएगा six alpha square plus alpha beta plus beta square. आपको इस एक्सप्रेशन की मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है। ठीक है, तो मैं यहाँ बीटा की वैल्यू रिप्लेस कर देता हूँ यहाँ से, तो ये बन जाएगा six alpha square plus alpha two minus alpha two minus alpha का स्क्वायर, तो ये है सिक्स अल्फा स्क्वायर, ठीक है, plus two alpha minus alpha square plus alpha square minus four alpha plus four. ठीक है।
यहाँ से ये आ गया आपको, ठीक है। तो अपन को इनकी इसकी मिनिमम वैल्यू चाहिए, तो अपन इसको लिख देंगे सिक्स अल्फा माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस थ्री। तो ये जो एक्सप्रेशन आप देख रहे हैं इसकी मिनिमम वैल्यू ऑब्वियसली थ्री होगी, बिकॉज ये मिनिमम कितना हो सकता है, जीरो। तो ये हो जाएगा सिक्स जीरो प्लस थ्री, तो मिनिमम वैल्यू कितनी हो जाएगी, एटीन, ठीक है। तो एटीन ही आपका आंसर होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। हेलो स्टूडेंट्स, अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्रिग्नोमेट्री पर बेस्ड एक सीरीज है, ठीक है। तो अपन सबसे पहले इसके अंदर वाला पार्ट कैलकुलेट कर लेते हैं, उसकी वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, उसके बाद में सेक इनवर्स में इसकी वैल्यू रख के अपन एग्जैक्ट आंसर कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको गिवन है, इसको अपन कोस में बदल लेते हैं जो सेक के, अ, टर्म में आपको दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर अपन ये जो दोनों एंगल हैं इनके डिफरेंस के फॉर्म में ऊपर साइन बना लेंगे, ठीक है। ऐसा अपन बहुत सारे प्रॉब्लम्स में करते हैं, आपने नोटिस करा होगा। तो ये बन जाएगा इस तरह से, ठीक है। अगर आप इस एक्सप्रेशन की वैल्यू देखें तो ये जो आपको ये जो एक्सप्रेशन दिया गया साइन के अंदर, ये जो अंदर आप सोल्व करेंगे इसे तो इसकी वैल्यू पाई बाई टू होगी। तो साइन पाई बाई टू वन होता है और आप देख सकते हैं यहाँ पर भी अपने पास कितना था वन, और इसकी वैल्यू भी क्या है वन। इसका मतलब ये है कि ये एक्सप्रेशन लिखने से अपने को कुछ एक्स्ट्रा डिवाइड नहीं करना पड़ेगा, बिकॉज इसकी वैल्यू ऑलरेडी कितनी है वन है, ठीक है। उसके बाद में ये साइन ए माइनस बी, तो मैं इसका ए माइनस बी का एक्सपेंशन करता हूं, उससे आपको पता दो टर्म मिलेंगे, दोनों में मैं डिनोमिनेटर से डिवाइड करता हूं, तो ये बनेगा इस तरह से, ठीक है। अलग-अलग डिवाइड करने से ये बनेगा। अब अपन के की वैल्यू रखना स्टार्ट करेंगे 0 1 2 3 और सबको ऐड कर देंगे सिग्मा की वजह से। तो आप देखेंगे ये बनेगा, सबसे पहले 0 रखेंगे, उसके बाद में 1 रखेंगे, उसके बाद में अपन 2 रखेंगे, 3 रखेंगे, ऐसे। तो आपको ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स मिलते जाएंगे और लास्ट में अपन रखेंगे 10, तो ये बनेगा टेन इनवर्स, सॉरी टेन इस तरह से। तो ये जो पूरी सीरीज थी आपके पास, इसका अपन ने समेशन कर दिया। अब अगर आप इसको नोटिस करो इस पूरे समेशन को, तो यहाँ पे ये ऑल्टरनेट जो टर्म्स हैं ये आपके कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है, ऐसे। उसके बाद में अगर आप इसका सम करोगे तो आपको एक तो ये टर्म मिलेगा और एक ये टर्म मिलेगा, उसके अलावा आपके सारे के सारे जो टर्म हैं वो कैंसिल हो जाएंगे। तो ये जो आपका एक्सप्रेशन है, अब इसकी वैल्यू कितनी आएगी देखो।
ये इसकी वैल्यू आ गई, ठीक है। एक टर्म आपका नेगेटिव में तो ये बचा और पॉजिटिव में ये बचा है। इसको अपन ये जो है इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लें तो ये आपको मिलेगा कोट सेवन पाई बाई ट्वेल्व, इस तरह से। इसको आप कोट की टर्म में करोगे इस एंगल की फॉर्म में तो आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। इन दोनों को अगर आप सोल्व करते हो तो ये बनेगा two cosec seven pi by six, ठीक है। बिकॉज अपन जानते हैं कि cot theta plus tan theta, इसको अपन लिखते हैं टू कोसेक टू थीटा, तो ये आ गया। इसकी वैल्यू अपन देखते हैं कितनी आएगी, फोर, तो इसकी वैल्यू आ गई यहां तक फोर। अब ये जो वैल्यू है वो अपन वापस क्वेश्चन में रखते हैं, यहाँ पे इसकी वैल्यू रखेंगे, ये जो पूरा एक्सप्रेशन आया है इसकी वैल्यू आई है फोर, तो ये आपका बन जाएगा सेक इनवर्स वन और इसके आंसर कितना आ जाएगा, इसका आंसर जीरो, ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये आपका आंसर हो गया। हेलो स्टूडेंट्स, अपना नेक्स्ट प्रॉब्लम है जिसमें आपको ये बोला गया है कि एक डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो के इक्वल है, जहां एन एक पॉजिटिव वैल्यू है, पॉजिटिव इंटीजर वैल्यू है, तो एन की वो वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। उसके बाद में नेक्स्ट एक्सप्रेशन में वो एन की वैल्यू आपको रिप्लेस करके इसका आंसर फाइंड आउट करना है। तो ये जो डिटर्मिनेंट है इसमें जो, आ, चार एलिमेंट है, वन वन, वन टू, टू वन और टू टू, इन सब की मैं वैल्यू इंडिविजुअली फाइंड करता हूं सबसे पहले। तो सबसे पहले वन वन एलिमेंट देख रहे हैं अपन, ठीक है, इसका समेशन होगा इस तरह से। इसके बाद में वन टू एलिमेंट देखते हैं, तो इसको मैं लिखता हूं के स्क्वायर एन सी के।
ये जो एन सी के था इसको मैंने रिड्यूस कर दिया, बिकॉज अपन जानते हैं ये अपन पढ़ते हैं तो इसकी हेल्प से मैंने रिड्यूस कर दिया, ठीक है। ये जो एन था इसको एक्सप्रेशन से बाहर कर दिया, ये हो गया। अब मैं के में माइनस वन करता हूं और प्लस वन करता हूं इस तरह से। ये जो प्रॉब्लम है टफ नहीं है लेकिन लेंथी है। इसको मैं इसके साथ और इसके साथ अलग-अलग मल्टीप्लाई कर रहा हूं, दोनों के साथ अलग-अलग मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। अब इसको मैं एक बार फिर रिड्यूस कर रहा हूं, ये जो पार्ट है इसको एक बार मैं इस मेथड से फिर से रिड्यूस कर रहा हूं। ये जो पार्ट है इसको अपन ऐसे ही रखते हैं, ऐसे। अब ये समेशन वाला पार्ट है वो अपन इस पे और इस पे अलग-अलग लगा देते हैं, तो n minus one, n minus two, c k minus two plus इस पे अलग लगाते हैं तो ये है n minus one C k minus one. अब आपको एक चीज का ध्यान देना पड़ेगा कि अगर k इक्वल टू जीरो रखते हैं तो यहाँ डिफाइन नहीं होगा, बिकॉज अपन रिड्यूस कर चुके हैं। तो अब k की कौन सी वैल्यू यहाँ से डिफाइन होना स्टार्ट होगी, वो होगी k इक्वल टू वन और ये होगा आपका n। यहाँ पे अगर अपन देखें तो k इक्वल टू जीरो भी डिफाइन नहीं होगा, वन भी, तो यहाँ अपन k की वैल्यू कहाँ से स्टार्ट कर पाएंगे, टू से, और ये कहाँ तक रहेगा, n तक। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका n, n माइनस वन को अपन बाहर ले लेंगे, n माइनस वन को अपन बाहर ले लिया तो ये जो एक्सप्रेशन है इसकी वैल्यू अपन जानते हैं बाइनोमियल में कैलकुलेट करते रहते हैं, ये इसके इक्वल होगा, प्लस इसकी वैल्यू भी अपन बाइनोमियल में कैलकुलेट करते रहते हैं, तो ये हो जाएगा टू पावर एन माइनस वन। ठीक है, तो कुल मिला के ये आ गया n, n minus one, two power n minus two, इस तरह से। ठीक है, अब अपन को आगे और कैलकुलेट करना है, अ, टू वन की वैल्यू। तो टू वन एलिमेंट जो है वो है k इक्वल टू जीरो से n, इसको भी अपन रिड्यूस कर देते हैं, यहाँ k इक्वल टू जीरो नहीं ले पाएंगे, अपन को कहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा, वन से, और ये हो गया आपका n इक्वल आ गया n टू पावर n माइनस वन। ये अपन बाइनोमियल से कैलकुलेट करते रहते हैं। ठीक है, अब अपने को डिटरमिनेंट का जो टू टू एलिमेंट है उसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है। इसको मैं ऐसे लिख देता हूं वन पावर एन माइनस के और थ्री पावर के। ठीक है, तो अपन जानते हैं बाइनोमियल से बन चुका है ऐसे। ठीक है, अब यहां पर अपन को वन, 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 टू, टू, वन और टू, टू सबकी वैल्यू मिल गई है, तो वो वैल्यू मैं एक डिटरमिनेंट में रिप्लेस कर दूंगा। ठीक है, तो इस डिटरमिनेंट में रिप्लेस करेंगे सब वैल्यू।
और उसको करेंगे अपन जीरो के इक्वल, ठीक है। तो स्टूडेंट्स अपन ने वन वन, वन टू, टू वन और टू टू एलिमेंट जो है इसकी वैल्यू रिप्लेस कर दी है। अब अपन इस डिटरमिनेंट को सोल्व कर लेंगे, तो ये बन जाएगा, ठीक है, ये बन गया। इसको अपन सोल्व करेंगे, आई होप कि आप इसे सोल्व कर लेंगे। तो आपको मिलेगा n इक्वल टू जीरो माइनस वन और फोर, ये n की तीन वैल्यू मिलेंगी। बट आपको बोला गया है कि आपको n की पॉजिटिव इंटीजर वैल्यू चूज करनी है। इसका मतलब आप केवल कौन सी वैलिड वैल्यू ले पाएंगे, n इक्वल टू फोर। इसके बाद में अपन आंसर फाइंड करेंगे तो n, n की जगह वैल्यू फोर रख लेंगे, तो ये हो जाएगा k इक्वल टू जीरो और n की जगह फोर रख लिया अपन ने, तो ये हो जाएगा फोर सी के, n की जगह अपन ने फोर रख दिया और ये हो जाएगा k प्लस वन। अब अपन को इस एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड करनी है, तो ये होगा आपका, ठीक है, तो आपका आंसर हो गया six point two. Alright students, hello students, अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है पी एंड सी पे बेस्ड है, ठीक है। तो सबसे पहले आप इस क्वेश्चन को समझ लीजिए। इसमें आपको बोला गया है कि आपके पास एक सर्कल है, उस पे पांच लोग बैठे हुए हैं। ए, एक सर्कल पे पांच लोग बैठे हुए हैं और आपके पास तीन कलर के हैट हैं।
ठीक है, आपके पास तीन कलर के हेट अवेलेबल हैं, आप सभी को एक एक हेट देना चाहते हो ताकि कोई भी दो जो कॉन्जुगेट हैं उनके जो हेट हैं उनके कलर सेम नहीं होने चाहिए। अगर ये ग्रीन है तो ये और ये ग्रीन नहीं हो सकते, मतलब कोई भी दो कॉन्जुगेटिव हैं उनके हेड के कलर सेम नहीं हो सकते। ठीक है, तो मुझे टोटल पाँच हेड लेने हैं, तो इससे ये तो क्लियर है कि मैं किसी एक कलर के तीन हेड नहीं ले पाऊंगा, बिकॉज अगर मैं तीन ग्रीन ले लूंगा तो उसके बाद में चाहे मैं कैसे ही अरेंज करूं, कहीं ना कहीं दो हेड कंजुगेटिव एक ही कलर के जरूर आएंगे। तो फिर मैं क्या कर सकता हूं, मुझे क्या करना पड़ेगा, two same colour and one different colour. तो फिर मुझे क्या करना पड़ेगा कि दो तो एक ही कलर के हेड लेने पड़ेंगे और एक ही कलर के ज्यादा से ज्यादा मैं दो हेड ले सकता हूं। मेरा कहने का मतलब ये है कि एक ही कलर के मैं ज्यादा से ज्यादा दो हेड ले सकता हूं। तो फिर क्या-क्या पॉसिबल चॉइसेस हैं, तो मैं या तो क्या कर सकता हूं, एक तो रेड ले लूं, दो ग्रीन और दो ब्लू, या तो मैं ऐसे ले सकता हूं, या मैं दो रेड एक ग्रीन और दो ब्लू ले सकता हूं, या मैं दो रेड दो ग्रीन और एक ब्लू ले सकता हूं। तो कुल मिला के मेरे पास कितनी चॉइसेस हैं, थ्री चॉइसेस हैं। ठीक है, तो अगर मैं हेड्स की बात करूं, कितने टाइप से मैं हेड चूज कर सकता हूं, तो मेरे पास तीन चॉइस हैं। या तो मैं एक रेड लूं, दो ग्रीन और दो ब्लू, या बाकी दो पॉसिबिलिटी आप देख रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहले मैं इस पॉसिबिलिटी को चूज करता हूं, इन तीन में से मैंने ये चूज कर लिया। अब मेरे पास दो ब्लू कलर के हेड हैं, दो ग्रीन कलर के हेड हैं और एक रेड कलर का, और मुझे इस सर्कल पे इस तरह से अरेंज करना है कि कोई भी दो सेम कलर के हेड नेबर्स के ना हो। ठीक है, चलो ट्राई करते हैं। तो सबसे पहले ये जो ए है इसको मैं ये रेड कलर का हेड दे देता हूं। ए को मैंने कैसे दे दिया, रेड कलर का हेड। ठीक है, लेकिन ये जो रेड कलर का है वो मैंने ए को दिया है राइट नाउ, लेकिन मुझे ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि मेरे पास इस रेड कलर के लिए कितनी चॉइसेस थी। तो मैं ए को भी दे सकता था, बी को, सी को, डी को, ई को। तो ये जो रेड कलर है, रेड कलर है, इसके लिए मेरे पास कितनी चॉइसेस थी? 5 चॉइसेस, ठीक है। उसमें से मैंने कौन सी चॉइस को सेलेक्ट किया है? फॉर नाउ ए को सेलेक्ट करा है। मैंने ए पर रखा, वैसे मैं बी पे रख सकता था, सी पे, डी पे या ई पे। तो मुझे ध्यान है कि रेड कलर इसको जो है, इसके लिए मेरे पास कितनी चॉइसेस थी? 5 चॉइसेस थी। तो सबसे पहले मैंने कलर कॉम्बिनेशन में ये चॉइस ले ली, उसके बाद में मैंने रेड कलर के लिए जो ए पोजीशन है वो चॉइस ले ली है, ठीक है। उसके बाद में मुझे ये जो ग्रीन और ग्रीन है इसको देखना है, तो ग्रीन और ग्रीन को देखना है और उसके अलावा ब्लू और ब्लू को देखना है। साथ-साथ मुझे ये ध्यान रखना है कि दो ग्रीन लगातार ना हो और दो ब्लू भी लगातार ना हो। तो मैं एक काम कर सकता हूँ, ये जो ग्रीन और ग्रीन है वो दे सकता हूं मैं किसको, बी और डी को। तो ये बी और डी को दे दिया। तो उसके बाद में ये जो ब्लू और ब्लू है वो किसको जाएगा, सी और ई को जाएगा। या मैं उल्टा भी कर सकता हूं कि ये जो ग्रीन और ग्रीन है ये मैं किसको दे दूं, सी और ई को, ठीक है। और ब्लू और ब्लू किसको दे दूं, बी और डी को। तो यहां पे आप देखो टोटल चॉइसेस कितनी हो गई, ये हो गई 2, ठीक है, ये हो गई टोटल चॉइसेस 2। तो यहां मैं अगर अपना आंसर देखूं तो वो मुझे कैसा नजर आएगा कि सबसे पहले कलर कॉम्बिनेशन के हिसाब से मेरे पास कितनी चॉइसेस हैं, 3। किसी एक कलर को लेके मैं जब स्टार्ट करूंगा तो उसके लिए मेरे पास कितनी चॉइसेस हैं, 5। और एक कलर को फिक्स कर दिया उसके बाद में मेरे पास कितनी चॉइस है, 2। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, 30 चॉइसेस। तो आपका आंसर होगा 30 वेज ऐसे हैं आपके पास जिससे आप ऐसे हेड डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो जिससे कोई भी दो जो नेबर हैं उनके हेड का कलर सेम नहीं होगा, ठीक है। तो JEE Advanced 2019 का जो अगला क्वेश्चन है उसकी तरफ बढ़ते हैं। तो उसमें आपको ये बोला गया कि आपको दो सेट हैं वो सेलेक्ट करने हैं, ठीक है। एक सेट ए है, एक सेट बी है, और ये दोनों सेट आपको सेलेक्ट करने हैं। एक जो सैंपल स्पेस दे रखा है जिसमें 1 2 3 4 5 6 है, उसमें से आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। अब उसमें कंडीशन है कि जो बी में एलिमेंट्स हैं वो एक से बड़े होने चाहिए और ए में जो एलिमेंट होंगे वो ज़्यादा होंगे बी के एलिमेंट्स से, ठीक है। तो अपन इसको एक वेन डायग्राम से एक्सप्लेन कर देते हैं।
ये जो है ये ए को डिनोट करेगा, ये जो है ये बी को डिनोट करेगा। ये जो पूरा है वो ए है और ये पूरा है वो बी है, और जो दोनों का जो कॉमन पार्ट है उसको अपन सी बोल देते हैं, ठीक है। तो number of element in A ऐसा इस तरह से, ठीक है। अब आपको ये बोला गया है कि ए और बी जो है वो इंडिपेंडेंट इवेंट्स हैं, तो अपन इंडिपेंडेंट इवेंट की कंडीशन लगा देते हैं। ये इंडिपेंडेंट इवेंट की कंडीशन है। अब अपन जानते हैं कि सैंपल स्पेस का जो टोटल साइज है वो 6 है, तो सब की प्रोबेबिलिटी लिख देते हैं। तो ये आ गया A B equal to six C, ठीक है। तो अब अपन देख लेंगे कि ए, बी और सी की कौन-कौन सी वैल्यू जो है वो इस रिलेशन को सेटिस्फाई करेंगी। तो ये हो गया A comma B comma C. तो अब अपन देख लेंगे कि क्या-क्या ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती हैं जिसमें ए बी इक्वल टू क्या हो, six C, number one. And number two, आपको इस कंडीशन का भी ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये कंडीशन बोल रही है कि बी में एलिमेंट बी और ये, ठीक है। तो अपन को दो कंडीशन का ध्यान रखना पड़ेगा। एक ये कंडीशन है, इसका भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ये, आ, फॉलो होनी चाहिए और साथ-साथ A B is equal to six C भी फॉलो होनी चाहिए। तो मैं इन दोनों कंडीशन का ध्यान रखते हुए ये चेक करूंगा कि क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ए की वैल्यू मैं 3 ले लूं, बी की 2 ले लूं और सी की वैल्यू 1 ले ली, ठीक है। या अपन एक काम कर सकते हैं, ए की कितने ले लें, 4, है ना। इसका उल्टा नहीं कर पाएंगे, 2 3 नहीं कर सकते, नहीं तो ये गड़बड़ हो जाएगा। तो ये मैंने ले ली 4, ये 3, तो फिर सी कितना हो जाएगा, 2, इस तरह से, ठीक है। इसके अलावा इस कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाले और साथ-साथ इस कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाले सारे के सारे जो ट्रायोज हैं वो मैं लिख रहा हूं, तो वो हो सकते हैं 6 1 1 6 2 इस तरह से, ठीक है। अब अपन को ये देखना है कि ये काम अपन कितने तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपन जानते हैं कि अपने पास टोटल एलिमेंट कितने हैं, 6 है। तो सबसे पहले मैं ये जो सी है, ये जो सी है इसको सेलेक्ट कर लेता हूं। तो टोटल 6 है, तो इसका सिलेक्शन का तरीका क्या होगा, सिक्स सी वन, ठीक है। अब मेरे को क्या करना है कि ये जो ए है इसमें टोटल 3 थे और 1 इसमें से मैं ले चुका हूं, तो मुझे 2 ही लेने हैं और मेरे पास बचे कितने हैं, 5। तो ये कितना हो जाएगा, फाइव सी टू इंटू, अब जो बी है उसमें टोटल मुझे 2 लेने हैं, जबकि एक जो है वो ऑलरेडी सी के फॉर्म में आ चुका है, तो बचे हुए में से मुझे एक ही लेना है, तो ये हो जाएगा फोर सी वन, ठीक है। यहां सबसे पहले मैं सी वाला पार्ट उठाता हूं, तो ये जो सी है इसके सिलेक्ट करने के सिक्स सी टू है। अब टोटल ए में 4 हैं, जिसमें से 2 तो यहाँ पे सी के फॉर्म में आ चुके हैं, अब 2 और लेने हैं, तो ये हो जाएगा फोर सी टू। अब बी में मुझे एक ही और लेना है, ठीक है, तो ये हो जाएगा, बचे हुए 2 में से एक लेना है, तो ये हो जाएगा टू सी वन। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि ए में टोटल 6 है, बी में टोटल 1 है और सी में कितना है, 1 है। तो सबसे पहले ये जो सी में 1 रखना है वो मैं सेलेक्ट कर लेता हूं, तो ये कितना हो जाएगा, सिक्स सी वन, ठीक है। तो एक तो यहाँ पे मैंने रख लिया। अब जो सी है उसको मैंने सेलेक्ट कर लिया है, उसका तरीका है सिक्स सी वन। अब जो ए है उसमें टोटल इस बार कितने जाने हैं, 6। तो अपन ने जो सी थे उसकी सारी चॉइसेस कैलकुलेट कर ली, तो बाकी बचे हुए ये जो इधर वाला केवल ए वाला पार्ट है, ओनली ए, उसमें जाने का एक ही तरीका होगा, ठीक है। उसके बाद में जो बी है उसको सेलेक्ट करने का आपके पास कोई तरीका नहीं रहा, तो कोई तरीका नहीं है, उसका मतलब तरीका कितना हुआ एक तरह से एक। कोई तरीका क्यों नहीं है, बिकॉज बी में टोटल कितना रहना है, 1 रहना है, जो कि ऑलरेडी सी में आ चुका है, ठीक है। ऐसे यहां देखो, सबसे पहले सी वाला पार्ट सिक्स सी टू, ये 2 ले लिया मैंने, ए में टोटल 6 होने हैं, ठीक है, तो 2 एलिमेंट यहां सेट करने के टोटल तरीके ले लिए सिक्स सी टू। अब बाकी बचे हुए ए में चले जाएंगे और बी में अगेन कोई एलिमेंट नहीं आएगा, क्योंकि बी में जो आना है वो केवल सी में ही मिलेगा, इसका तरीका 1 है। इसी तरीके से।
तो टोटल सबका आप ऐड कर दोगे तो ये आपको मिलेगा 422, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, हेलो स्टूडेंट्स, अपना जो इस पेपर का नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है इंटीग्रेशन पे बेस्ड, डेफिनेट इंटीग्रेशन पे बेस्ड, ठीक है। तो अपन इसको सोल्व करना स्टार्ट करते हैं। ये आपको गिवन है, इस पर अपन किंग्स प्रॉपर्टी लगाते हैं, किंग्स प्रॉपर्टी, ठीक है। ये होता है, इसको अपन किंग्स प्रॉपर्टी बोलते हैं। तो मैं इसमें ये प्रॉपर्टी अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। इसको मैं नंबर 2 बोल देता हूँ और इस एक्सप्रेशन को नंबर 1 बोल देते हैं, ठीक है। अब अपन 1 और 2 को ऐड कर देते हैं तो ये बन जाएगा इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे एक पावर कैंसिल हो जाएगी।
इस तरह से, ठीक है। अब इसमें रूट कोस थीटा अपन कॉमन ले लेते हैं, तो बाहर आके वो कोस स्क्वायर थीटा बनेगा और ऊपर जाके बन जाएगा सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। और यहाँ अंदर बन जाएगा वन प्लस अंडर रूट में टेन थीटा पावर फोर, ठीक है। अब अपन ये जो अंदर टेन थीटा है इसको अज्यूम कर लेते हैं वाई स्क्वायर, ठीक है। इसकी वैल्यू यहाँ पे रिप्लेस कर देते हैं, साथ साथ लिमिट भी चेंज कर देते हैं। तो लोअर लिमिट तो जीरो ही रहेगा और अपर लिमिट पाई बाई टू रखने से यहाँ पे इन्फिनिटी बन जाएगा, ठीक है। और ये बन जाएगा six y d y one plus y power four, ठीक है। अब ये जो y है इसमें प्लस वन और माइनस वन करेंगे, थ्री को बाहर ले लेते हैं, ठीक है, ऐसा अलग अलग डिवाइड कर देते हैं और इंटीग्रेशन का साइन भी अलग अलग अप्लाई कर देते हैं।
यहाँ इंटीग्रेट कर रहे हैं अपन लोग इस तरह से। अब यहाँ पे लिमिट्स रिप्लेस कर देंगे तो ये आपका बन जाएगा वन बाई टू और ये वन बाई थ्री, ये वन बाई थ्री और ये वन बाई टू। तो आपका फाइनल आंसर आ जाएगा पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है। तो ये आपका फाइनल आंसर। हेलो स्टूडेंट्स, ये जो next match the match the column type का जो क्वेश्चन है उसमें आपको एफ एक्स और जी एक्स गिवन है, ठीक है, and you have to solve four trigonometric equation. एक एफ एक्स इक्वल टू जीरो, एक जी एक्स इक्वल टू जीरो, एक g dash x equal to zero और एक f dash x equal to zero. ये चारों इक्वेशन आपको सोल्व करने हैं। उसके बाद में अकॉर्डिंगली एक्स वाई जेड और डब्ल्यू जो है उसकी वैल्यूज आपको कॉलम के साथ मैच करनी है, ठीक है। तो अपन इन चारों को सोल्व कर देते हैं, उसके बाद में आप लोग इजीली मैच द कॉलम का काम कंप्लीट कर सकते हो। तो सबसे पहले अपन एफ एक्स की value f x equal to zero के सॉल्यूशन कैलकुलेट करते हैं। तो एफ एक्स है, ठीक है, इस तरह से। एन यहाँ पर इंटीजर होता है, बट आप जानते हैं कि अपन एन की तीन ही वैल्यू यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। एन की ये तीन ही वैल्यू पॉसिबल है, तो इन तीनों को अपन अलग-अलग सॉल्व करके आंसर फाइंड कर लेते हैं। तो इससे आपको मिलेगा टू एन पाई, मीन्स आपको इसमें बोला गया है कि आपको x की पॉजिटिव वैल्यू लेनी है, तो ये वैल्यू मैं हटा दूंगा, ठीक है।
ये हो गया cos x equal to minus one का सॉल्यूशन, x की पॉजिटिव वैल्यू आपको लेनी है तो ये वैल्यू हो गई, ठीक है। उसके बाद में cos x is equal to zero का सॉल्यूशन, तो x हो जाएगा तो ये आपके f x equal to zero के टोटल सॉल्यूशन आ गए। अब इनको अपन एक ही सेट में लिख देते हैं और उस सेट को क्या बोला गया है, कैपिटल एक्स, ठीक है। तो आपका कैपिटल एक्स हो जाएगा ऐसे, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका f x is equal to zero के टोटल सॉल्यूशन। तो आप यहाँ क्लियरली देख सकते हैं कि जो सॉल्यूशन है वो डेफिनेटली क्या बना रहे हैं, एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बना रहे हैं। ये डेफिनेटली क्या बना रहे हैं, एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बना रहे हैं, ठीक है। अब अपन कैलकुलेट करेंगे f dash x is equal to zero, ठीक है। तो इसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं इस तरह से, ठीक है। अब दोनों को अलग-अलग जीरो के इक्वल करते हैं।
तो यहाँ से cos x की वैल्यू आ गई। अपन जानते हैं कि n एक इंटीजर वैल्यू होता है, तो अपन n की कौन-कौन सी वैल्यू यहाँ पे ले सकते हैं, तो n इक्वल टू जीरो ले सकते हैं because cos x equal to one by two possible है। N की वैल्यू माइनस वन ले सकते हैं बिकॉज आप माइनस वन लोगे तो ये माइनस वन बाई टू बन जाएगा, ठीक है। उसके अलावा आप वन लोगे तो cos x की वैल्यू थ्री बाई टू बन जाएगी, जो कि पॉसिबल नहीं होगी। तो आप देख सकते हैं कि कुल मिला के या तो cos x one by two मिलेगा या फिर cos x मिलेगा आपको कितना, माइनस वन बाई टू, ठीक है। तो इन दोनों को सोल्व कर लेते हैं। Cos x is equal to one by two, तो cos x equal to one by two के सॉल्यूशन होंगे फर्स्ट क्वाड्रेंट में पाई बाई थ्री, फोर्थ क्वाड्रेंट में फाइव पाई बाई थ्री, इस टाइप से, ठीक है। उसके बाद में cos x is equal to minus one by two है, इसके पॉसिबल सॉल्यूशन होंगे two pi by three, four pi by three, इस टाइप से, ठीक है। तो ये इसके सॉल्यूशन आ गए। अब अपन इसको सोल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका sine x is equal to zero, x is equal to n pi. X की यहाँ जो पॉसिबल वैल्यू है, बिकॉज x पॉजिटिव इंटीजर है तो होगा pi, two pi, three pi, four pi ऐसे। तो यहाँ से इस इक्वेशन के जो पॉसिबल सॉल्यूशन है वो एक तो x की ये वैल्यू है, एक x की ये वैल्यू है और x की ये वैल्यू है। इन सब सबको कंबाइनली अपन बोल रहे हैं y। तो यहाँ से y क्या मिलता है वो अपन देखते हैं, ठीक है। तो y मिलता आपको pi by three, two pi by three, pi, four pi by three, ठीक है, five pi by three, two pi, seven pi by three, E T C, ठीक है, इस तरह से। तो आप देख सकते हैं कि f dash x equal to zero की कंप्लीट सॉल्यूशन है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो सॉल्यूशन है वो भी डेफिनेटली क्या बना रहे हैं, ये सॉल्यूशन भी डेफिनेटली एक एपी बना रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपने f x equal to zero calculate कर लिया और f dash x equal to zero calculate कर लिया, ठीक है। चलो तो स्टूडेंट्स उसी पैराग्राफ उसी क्वेश्चन में अपन आगे बढ़ते हैं और अब कैलकुलेट करते हैं जी एक्स इक्वल टू जीरो के सॉल्यूशन। अब अपन कैलकुलेट कर रहे हैं जी एक्स इक्वल टू जीरो, तो जी एक्स आपका इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ अपन देखते हैं कि साइन एक्स की क्या-क्या पॉसिबल वैल्यू हो सकती है। तो यहाँ पे अपन देख सकते हैं कि ये साइन एक्स की पॉसिबल वैल्यूज हैं, ठीक है। आप n इक्वल टू जीरो रखोगे तो ये मिलेगा, n इक्वल टू माइनस वन रखोगे तो ये मिलेगा, n इक्वल टू प्लस वन रखेंगे तो थ्री बाई फोर मिलेगा और n इक्वल टू माइनस टू रखेंगे तो माइनस थ्री बाई फोर मिलेगा, ठीक है। तो अब अपन के सॉल्यूशन लिख देते हैं एक साथ, इन दोनों का एक साथ लिख देते हैं, इन दोनों का एक साथ, तो ये x हो जाएगा, इन दोनों का एक साथ सॉल्यूशन हो जाएगा इस तरह से। अब इन दोनों का सॉल्यूशन एक ही साथ जब अपन लिखेंगे तो इसको अपन बोलेंगे z। तो z आपका हो गया है ये आपका z हो गया, ठीक है। तो ये z की वैल्यू है। अब जैसा अपन को आरएचएस में ऑप्शंस में दिया गया है कि ये सॉल्यूशन एक एपी बनाएंगे कि नहीं, तो यहाँ अपन देख सकते हैं कि एपी बनेगी कि नहीं। तो ये होगा, मैं यहाँ n की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू लेके पॉसिबल z की वैल्यूज फाइंड कर रहा हूँ। ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स, मैंने यहाँ पे क्या करा है कि n की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू रख के ये जो z है इसकी एक सीरीज बनाई है इंक्रीजिंग ऑर्डर में। लेकिन मैं देख सकता हूँ कि ये जो सीरीज है, ये जो सीरीज बनी है सॉल्यूशंस की, ये डेफिनेटली एक एपी नहीं है, बिकॉज इसका कॉमन डिफरेंस है वो कांस्टेंट नहीं है। तो मैं यहाँ क्या बोल सकता हूँ, नॉट एन एपी, ठीक है। तो यहाँ आपके जो जेड है, जेड के जो सॉल्यूशंस हैं, आई मीन सेट जेड में जो वैल्यूज हैं वो एक एपी नहीं बना रही हैं, ठीक है। अब अपन कैलकुलेट करेंगे जी डैश एक्स, अलग अलग सोल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो इस पार्ट का ये टोटल सॉल्यूशन हो गया, ठीक है।
ये इस पार्ट का सॉल्यूशन हो गया। तो इसके आगे अपन फाइनल आंसर लिखते हैं इसको और इन दोनों को मिला के, तो ये बनेगा W। तो W हो जाएगा, मैं यहाँ से सारी पॉसिबल वैल्यू ले रहा हूँ और यहाँ से भी सारी पॉसिबल वैल्यू ले रहा हूँ, तो ये हो जाएगा pi by six, pi by two, five pi by six, pi, seven pi by six and so on. ठीक है, तो ये आपकी वैल्यूज हो गई। तो यहाँ पे अगर आप कॉमन डिफरेंस देखोगे तो आप क्लियरली देखोगे कि एक एपी नहीं बन रहा है, नॉट एन एपी। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो गया। तो आपने यहाँ x की वैल्यू कैलकुलेट कर ली, y की, z की और w की। ठीक है, अब आप इजीली अपने जो कॉलम्स हैं उनको मैच कर सकते हो। तो कॉलम मैच करने का काम स्टूडेंट्स आपको करना है। ठीक है, हेलो स्टूडेंट्स, अपना next match the question, match the column का जो क्वेश्चन है वो इस प्रकार से है। थोड़ा लेंथी क्वेश्चन है, ठीक है, पर अपन कर लेंगे इसे, कॉन्सेप्चुअली बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो आपको एक सर्कल सी वन दिया गया है, एक सर्कल सी टू दिया गया है और एक सर्कल सी थ्री के बारे में भी जानकारी दी गई है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं इनका डायग्राम बनाता हूँ अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशंस, और उसके बाद में अपन एक एक करके जो भी अननोन है वो फाइंड करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले अपन सी वन बना लेते हैं। ये आपका सी वन सर्कल है जिसकी रेडियस थ्री है। ठीक है, उसके बाद में सी टू सर्कल है जिसका सेंटर थ्री कॉमा फोर है। ठीक है, इस तरह से इसका सेंटर थ्री कॉमा फोर है। ये कोई सर्कल है, मैं बना देता हूं इसे रफली। ये आपका मैंने सी टू सर्कल बना दिया है। ठीक है, ये आपका सी वन है और ये सी टू सर्कल। ठीक है, अब आपको बोला गया है कि एक थर्ड सर्कल है सी थ्री जो इन दोनों को टच करता है। ठीक है, तो मैं सर्कल सी थ्री बना रहा हूं।
तो ये सर्कल मैंने सी थ्री बना दिया है जो इन दोनों को टच करता है, ठीक है। इसको ये यहाँ पर एम पर टच करता है और यहाँ पर इसको एन पे टच करता है, ठीक है। ये जो पॉइंट है इसको एक्स बोला गया है, इस पॉइंट को वाई बोला गया। इन दोनों की ये जो कोड है इसको ये बोला गया है, ठीक है। तो ये z है और इस पॉइंट को बोला गया है W। अब आपका ये जो सर्कल है, इसका जो स-, ये जो थर्ड सर्कल है इसका सेंटर मैं ये मान लेता हूं सी थ्री है। ये जो थर्ड सर्कल है इसका सेंटर कितना है, सी थ्री, ठीक है। आपको ये बोला गया है कि इन तीनों के जो सेंटर हैं वो कोलिनियर है, ठीक है। तो ये इनके सेंटर्स कोलिनियर है। ये आप देख सकते हैं सी वन का सेंटर है, ये सी टू है और ये सी थ्री का सेंटर है। इसको अपन ओ भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये अपना डायग्राम हो गया है अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन, ठीक है। अब आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, ये जो एम एन है, ये जो एम एन है ये किसके इक्वल है, तो ये किसके इक्वल है, सी वन का रेडियस, तो ये हो जाएगा थ्री। उसके बाद में ये डिस्टेंस मैं कैलकुलेट कर सकता हूं जो ओ और सी टू के बीच में है, प्लस ये अगेन सी टू का रेडियस है, देख पा रहे हैं आप लोग, तो ये हो जाएगा फोर। एम एन क्या है, सी थ्री का डायमीटर है, तो ये हो जाएगा two R is equal to three plus, तो यहां से अपने एक वैल्यू फाइंड कर ली है आर की, ठीक है। आर इक्वल टू कितना मिल गया आपको, सिक्स। अब ये जो लाइन है जो एम एन को मिला रही है, इसका इक्वेशन फाइंड कर सकते हैं अपन, तो हो जाएगा ये इस लाइन का इक्वेशन हो गया जो सभी सेंटर्स को ज्वाइन कर रही है। अब आपका जो सी थ्री है वो भी इसी लाइन पे है, तो सी थ्री के कोऑर्डिनेट अपन अज्यूम कर लेते हैं, ठीक है। तो अपन मान लेते हैं कि सी थ्री का एक्स कोऑर्डिनेट कितना है, एच, तो यहाँ से वाई कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा, फोर एच अपॉन थ्री, इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पे अपन आगे कैलकुलेशन करते हैं, बिकॉज अपन को एच की वैल्यू फाइंड करनी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि O C three, O C three का मतलब ये डिस्टेंस सी थ्री, यानी कि जो थर्ड सर्कल है उसके सेंटर और ओ के बीच की जो डिस्टेंस है वो किसके इक्वल होगी, तो वो आपकी इक्वल होगी M C three minus M O, यानी कि ये जो ओ सी थ्री डिस्टेंस है वो इस टो-, टोटल डिस्टेंस जो एम सी थ्री है उसमें से अगर अपन ओ एम डिस्टेंस को हटा देंगे तो ये मिलेगी आपको। तो ओ सी थ्री डिस्टेंस, ठीक है, तो एम सी थ्री डिस्टेंस अपन जानते हैं कि सी थ्री का रेडियस है तो ये सिक्स है, एम ओ सी वन का रेडियस है तो ये थ्री है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि ओ सी थ्री की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री। लेकिन सी थ्री का अपने पास कोऑर्डिनेट है तो सी थ्री की ओ से वैल्यू लिखें तो ओ यानी कि जीरो जीरो और सी थ्री के बीच की डिस्टेंस हो जाएगी H square plus sixteen H square upon nine is equal to three. तो ये हो जाएगा five H upon three is equal to three. तो यहाँ से एच आ गया है नाइन अपॉन फाइव। तो एच की वैल्यू आ गई है, तो इसका सेंटर भी आ गया है सी थ्री। एच की वैल्यू रिप्लेस कर देंगे तो ये हो जाएगा नाइन अपॉन फाइव और ये हो जाएगा four upon three nine upon five. तो सी थ्री ये हो जाएगा नाइन अपॉन फाइव और ये हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन फाइव, ठीक है। तो ये हो गया। तो यहाँ से आप सी थ्री कंप्लीट सर्कल भी लिख सकते हैं। ये हो जाएगा x minus nine upon five का whole square plus y minus twelve upon five का होल स्क्वायर और ये रेडियस कितनी है सिक्स, तो ये हो गया, ठीक है। अब सबसे पहले क्वेश्चन में अपन को जो मैच द कॉलम का उसमें ये पूछा गया है कि टू एच प्लस के ये किसके इक्वल होगा, तो टू तो ये आपका सिक्स के इक्वल हो जाएगा। तो अपन ने सबसे पहले वैल्यू फाइंड कर ली है टू एच प्लस के की, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ सी थ्री अपन ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं। अब अपन ये जेड डब्ल्यू और एक्स वाई डिस्टेंस है ये फाइंड करेंगे, ठीक है। तो ये सी थ्री आप सर्कल आपके पास है। तो सबसे पहले मैं ये एक्स वाई डिस्टेंस फाइंड करना चाहता हूं। तो सबसे पहले फाइंड करेंगे इक्वेशन ऑफ एक्स वाई और जेड डब्ल्यू, ठीक है। एक्स वाई की इक्वेशन बोले या जेड डब्ल्यू की एक ही बात है। तो ये सी वन और सी टू जो सर्कल है उनकी कॉमन कॉर्ड है, तो इसका इक्वेशन हो जाएगा C one minus C two equal to zero. तो सी वन और सी टू के जो इक्वेशन है वो अपन यहाँ रिप्लेस कर देंगे, तो ये आ जाएगा three x plus four y minus nine equal to zero, ठीक है। तो ये आपका जो कॉमन कॉर्ड एक्स वाई है या जेड डब्ल्यू है उसकी वैल्यू आ गई। अब अपने को एक्स वाई की वैल्यू फाइंड करनी है, तो स-, ये जो आपका सर्कल सी वन है और ये आपका सर्कल सी वन है, ध्यान से देखिए आप, और ये एक्स है और ये वाई है और ये इसका सेंटर है। तो मुझे ये एक्स वाई डिस्टेंस फाइंड करनी है, ठीक है। ये कॉमन कॉर्ड है जिसका इक्वेशन अपन ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं। सी वन का सेंटर जीरो जीरो है और इसकी जो रेडियस है वो कितनी है, थ्री है। तो एक्स वाई है ये हो जाएगा twice R square minus P square. ये अपन पढ़ते हैं। यहां से ये जो पी है ये भी कैलकुलेट कर लेंगे। तो ये आ जाएगा आपका एक्स वाई की वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे अपने एक्स वाई फाइंड कर लिया। अब अपन जे डब्ल्यू फाइंड करेंगे।
तो जे डब्ल्यू फाइंड करने के लिए मैं ये बड़े वाला सर्कल सी थ्री काम में लूंगा, ठीक है। ये हो गया, ये सी थ्री सर्कल यहाँ पे अपन यूज कर रहे हैं जे डब्ल्यू के लिए। इसका सेंटर अपन ऑलरेडी जानते हैं, ये है nine upon five comma twelve upon five. ये कॉमन कॉर्ड है जो अपन ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं, और ये इसका रेडियस है, ठीक है। तो आपका जे डब्ल्यू ये अगेन हो जाएगा twice R square minus P square, ठीक है। तो आर यहाँ पे अपने पास है सिक्स है और पी की वैल्यू अपन फाइंड कर लेते हैं। तो पी यहाँ पर हो जाएगा ठीक है। अब यहाँ जेड डब्ल्यू कैलकुलेट कर लेंगे, ये हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो दूसरा पार्ट है इसका आंसर फाइंड कर लेते हैं, Z W divided by X Y. तो जेड डब्ल्यू में एक्स वाई से डिवाइड करेंगे तो आप देख सकते हैं क्लियरली आपका आंसर कितना बचेगा, रूट सिक्स, ठीक है। तो ये आपका आंसर। ओके स्टूडेंट्स, अब अपन को दो एरियाज जो हैं, दो ट्रायंगल्स है, उनका एरिया का कंपैरिजन करना है। तो सबसे पहले अपन ये जो ट्रायंगल एम जेड एन है, ट्रायंगल एम जेड एन, इसका एरिया फाइंड करते हैं, ठीक है। तो एम जेड एन आप नोटिस करेंगे एम जेड और एन इस तरह से, ठीक है। तो आप जानते हैं कि ये एंगल हमेशा कितना होता है, नाइन्टी होता है, ठीक है। ये तो आप सर्कल में भी पढ़ते हैं। तो ये जो एरिया होगा एम जेड एन का वो हो जाएगा वन बाई टू, बेस तो क्या हो जाएगा एम एन, और बिकॉज ये बेस है तो ये हाइट हो जाएगा, ठीक है, ये जो है वो कितना हो जाएगा हाइट, तो हाइट क्या होगा one by two Z W, ठीक है, ये आपका हाइट हो जाएगा। तो यहाँ पर अपन वैल्यूज रिप्लेस कर देते हैं, one by two M N किसके इक्वल है डायमीटर के twelve, one by two Z W अपन कैलकुलेट कर चुके हैं twenty six, sorry twenty four root six divided by five, ठीक है, ये आपका आंसर। तो ये हो जाएगा सेवेंटी टू रूट सिक्स और फाइव, ठीक है, तो ये हो गया आपका एम जेड एल। अब जो दूसरा ट्रायंगल है वो आपको यूज करना है जेड एम डब्ल्यू, तो इसका जो एरिया है जेड एम डब्ल्यू वो हो जाएगा, इसको तो अपन किसकी तरह मान लेंगे बेस, ठीक है, और ये जो है यहां से लेके यहां तक वो ये हो जाएगा हाइट, तो ये हो जाएगा वन बाई टू, बेस कितना हो गया इसका जेड डब्ल्यू और हाइट, ये जो पार्ट है, ये जो पार्ट है यहां से लेके यहां तक ये हाइट हो जाएगा, इसको मैं पी पॉइंट बोल देता हूं, ठीक है। तो हाइट जो है वो आपका हो जाएगा M O plus O P, इस तरह से। तो ये है one by two Z W, ठीक है, और ये ओ पी है, ये जीरो जीरो से इस लाइन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, तो ये हो जाएगी नाइन अपॉन फाइव, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका twelve into twenty four root six divided by twenty five, ठीक है। अब इन दोनों का रेशियो अपन को फाइंड करना है, तो area of M Z N, ठीक है, divided by area of Z M W, तो ये होगा सेवेंटी टू रूट सिक्स। इसके आगे अपन देखेंगे ये बचाएगा फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा फाइव अपॉन फोर, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन का लास्ट पार्ट अपने स्टार्ट करते हैं। इसमें आपको ये बोला गया है कि एम पर जो सी वन और सी थ्री की कॉमन टेंजेंट है वो ये जो पैराबोला है इसको भी टच करती है, ठीक है। तो अल्फा की वैल्यू बताओ। तो सबसे पहले slope of tangent at M, तो आप देख सकते हैं कि ये दोनों लाइनें, ये डायमीटर और ये परपेंडिकुलर होगा, तो ये जो डायमीटर है इसका स्लोप आप कैलकुलेट भी कर चुके हैं, फोर बाई थ्री होगा, तो इसका जो स्लोप है वो कितना होगा, माइनस थ्री बाई फोर, बिकॉज इसका फोर बाई थ्री है तो इसका हो जाएगा माइनस थ्री बाई फोर। अब अपन यहाँ पे टेंजेंट लिखते हैं, फॉर्मूला भी अपन जानते हैं, इस सर्कल में अपन पढ़ते भी हैं इस तरह से। तो ए यहाँ पे रेडियस होता है, तो इसका रेडियस थ्री है, ठीक है।
इस तरह से। पर आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे दो टेंजेंट हैं, उसका रीजन भी क्लियर है क्योंकि एक स्लोप के करस्पॉन्डिंग एक टेंजेंट तो ये होगी और एक टेंजेंट ये होगी, पर अपने को ये वाली टेंजेंट चाहिए। तो अपन इनको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? ये जो टेंजेंट है उसका एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट दोनों क्या होंगे? नेगेटिव होंगे। तो वो नेगेटिव कब मिलेगा? जब अपन यहाँ पे किसका साइन लेंगे? माइनस का, ठीक है। तो यहाँ पे अपन ने ले लिया माइनस का साइन। अब आपके दोनों इंटरसेप्ट यहाँ पे नेगेटिव हैं, तो ये अपना रिक्वायर्ड टेंजेंट है। पर आपको ये बोला गया कि ये जो टेंजेंट है वो x square is equal to eight alpha y की भी टेंजेंट है, ठीक है। तो अल्फा की वैल्यू बताओ। तो इसके आगे सोल्व करने के मेरे पास दो तरीके हैं, या तो minus three by four slope वाली मैं इसकी भी टेंजेंट लिख लूंगा, minus three by four slope वाली इस पैराबोला की भी टेंजेंट लिख लूंगा, फिर जो पैराबोला की टेंजेंट है और ये जो टेंजेंट है इन दोनों का कंपैरिजन करा के अल्फा फाइंड कर लूंगा। या मैं एक काम करता हूँ, ये x square minus eight alpha y की value minus three x by four minus fifteen by four रखता हूँ, ठीक है। ये इसकी टेंजेंट है तो यहाँ वाई की वैल्यू रख दी, तो अपन जानते हैं कि यहाँ पे डेफिनेटली d इक्वल टू क्या होगा, जीरो। ये मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग कैलकुलेट कर लोगे। तो अल्फा की वैल्यू आपको मिलेगी टेन अपॉन थ्री, ठीक है, ये आपका आंसर।